हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं बेटा आप लोग? आई होप सब बढ़िया होगे, बिंदास होगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होगे। मेरा नाम है दीपक वशिष्ठ और मैं हूं आपका फिजिकल Chemistry का टीचर। तो बेटा जी, जिस घड़ी का आप लोग वेट कर रहे थे वो घड़ी अब आ चुकी है। आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं फिजिकल Chemistry अपनी इस uthaan सीरीज में, जिसमें जैसे कि आप लोग जान रहे हैं बेटा, हम बहुत ही कम समय में डेढ़ से दो घंटे की क्लास में पूरे चैप्टर की क्वेश्चंस के थ्रू ऑसम वाली रिवीजन करते हैं। तो सच में बेटा आज बहुत बहुत मजा आएगा, बहुत अच्छे से करेंगे। आज हम पहला चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Mole Concept. एक एक चीज समझ में आएगी बेटा, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करेंगे और बिल्कुल वैसे क्वेश्चन करेंगे जैसे NEET पूछता है, ठीक है। तो आप लोग बस दिल थाम के बैठना बेटा, पूरा फोकस यहां रखना, मैं बता रहा हूं आपको फुल कॉन्फिडेंस आ जाएगा इस सेशन के बाद। बस मैं आगे बढ़ने से पहले अपने बच्चों से दिल वाली एक बात करना चाहता हूं। बेटा देखो, आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा टाइम रह नहीं गया है, मुश्किल से सवा महीना बेटा बाकी है। तो अब ये टाइम है ना, ये है पूरी जोश के साथ बेटा मेहनत करने का। होता क्या है ना, बच्चा इस स्टेज पे आके ना डर जाता है, कॉन्फिडेंस में थोड़ी कमी आ जाती है। तो ध्यान रखना बेटा, एक कहावत भी कही गई है, जंग में जाने से पहले जिस व्यक्ति ने यह सोच लिया ना कि मेरी फतेह मेरी विजय नहीं होगी, तो बेटा वो आधी जंग वहीं हार जाता है। तो बेटा विजय आप ही की होगी, आप मेहनत करो मेरे बेटा, आपके पास अभी भी टाइम है। लग, सच्ची लगन के साथ अगर बेटा मेहनत करोगे तो डेफिनेटली सिलेक्शन होगा ही होगा, ठीक है। और आप में वो दम है, आप अपने दम को पहचानो ना, अपनी उस ताकत को पहचानो, ठीक है। कर सकते हैं अपन लोग और मिलके करेंगे ना, अच्छे से करते हैं। आज शुरुआत करते हैं बेटा फिजिकल Chemistry की, और आप देखना आपको बहुत धांसू वाला कॉन्फिडेंस आ जाएगा मेरे बेटा। तो शुरू करें, शुरू करें, एक एक चीज समझ में आएगी, बस ध्यान से सुनना एक एक बात को, ठीक है। तो शुरू करते हैं बेटा अपना uthaan सीरीज की फिजिकल Chemistry की आज शुरुआत करते हैं और हम लोग क्वेश्चंस के थ्रू Mole Concept को करेंगे। शुरू करें, चलो बेटा सब तैयार है मेरे बेटा, बहुत बढ़िया। तो चलो शुरू करते हैं बेटा जी। और बेटा आज की क्लास में मैं क्या क्या कराऊंगा, जो जो बेटा क्वेश्चन जैसे जैसे आते हैं पिछले पंद्रह साल से आपके जैसे जैसे क्वेश्चन आए हुए हैं, एग्जैक्ट पीवाई क्यू नहीं कराऊंगा, वो तो आपको याद होते हैं, <laughs> ठीक है ना। बिल्कुल उसी प्रकार के जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं बेटा मैं वैसे क्वेश्चन कराऊंगा, और किसी दूसरे एग्जाम में जो आए हुए हैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपके ना दिमाग थोड़ा सा खुले, ठीक है। न्यूमेरिकल करने में एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए हमारा, तो सब करेंगे हम आज की क्लास में। तो शुरू करते हैं, सब लोग दिल लगा के सुनना बेटा, ठीक है, दिल से पढ़ेंगे। <laughs> तो चलो, तो आज हम लोग करेंगे क्वेश्चंस रेलिवेंट टू NEET, ठीक है। और साथ साथ उसमें जो भी बेटा कंसेप्ट की रिक्वायरमेंट होगी वो कंसेप्ट भी मैं साथ साथ बताता चलूंगा। क्वेश्चंस रेलिवेंट टू NEET 2024, ये सब अपन अच्छे से करेंगे, ठीक है बेटा। तो अब दिल थाम के बैठना, शुरू करते हैं अपन लोग अपना पहला चैप्टर फिजिकल Chemistry का Mole Concept. तो चलो तो भाई सबसे पहला, जो सबसे पहले कंसेप्ट जिस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपने देखा होगा एटॉमिक मास पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एवरेज एटॉमिक मास पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वही सब अपन लोग समझते हैं। एटॉमिक मास का मतलब होता है बेटा जी एक एटम का वजन। तो जनरली जो एटम का वजन निकालने की जो यूनिट होती है ना, वो होती है एएमयू। हाँ बेटा जी, ये जो आप देख रहे हो, जैसे आपका वजन तो किलोग्राम में निकाला जाता है, बट एटम्स का वजन एएमयू में निकाला जाता है। और बच्चे के मन में आता है तो सर ये एएमयू क्या किलोग्राम ग्राम जैसा ही कुछ होता है क्या? अरे ये उससे बहुत ही छोटा होता है। और हमेशा बेटा हमेशा ध्यान रखना इस चीज को, वन एएमयू ग्राम के मुकाबले बहुत छोटा है। वन एएमयू one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम होता है। ठीक है, ओके सर, ग्राम के मुकाबले बहुत बहुत अरबों खरबों डरबो शरबो गुना कम है वन एएमयू। ठीक है सर, बट ये आया कहां से सर? ये वजन किस वजन को बोलते हैं अपन वन एएमयू, ये आया कहां से? तो बेटा ये जो वजन है ना, ये एक कार्बन ट्वेल्व एटम के वजन का एक बटे बारहवां हिस्सा होता है मेरे बेटा। ठीक है, तो इसी को अपन बोलते हैं वन एएमयू। तो कोई आज के बाद पूछे व्हाट इज वन एएमयू, तो उसे बोलेंगे हम weight of one carbon twelve atom, एक कार्बन एटम के वजन का एक बटे बारहवां हिस्सा, इसी को वन एएमयू। और ये जो वजन है यही आया है one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। ठीक है सर, समझ में आ गया। एटम का वजन निकालने की यूनिट एएमयू, और क्या होता है एक एएमयू? एक कार्बन एटम के वजन का एक बटे बारहवां हिस्सा। और बेटा एक एटम इतना छोटा होता है ना कि एक एटम तो क्या, मैं एक हजार एटम भी चिपका के रख दूं ना, तब भी आप अपनी आंख से नहीं देख पाओगे। हाँ ठीक है सर, आ गया समझ में। और सर फिर ये एवरेज एटॉमिक मास क्या बीमारी है सर? तो इसमें भी मत घबराना, मैं क्वेश्चंस के थ्रू समझाता हूं, आपको अच्छे से निकालना आ जाएगा। क्या मतलब होता है एवरेज एटॉमिक मास, आपको समझ में आ जाएगा। तो शुरू करें, तो चलो शुरू करते हैं, बट उससे पहले एक छोटी सी चीज और बताऊंगा बेटा, इन्हीं सब पर क्वेश्चन आते हैं। फिर आता है बेटा क्वेश्चन, मोल क्या होता है? ठीक है सर, हाँ मोल तो सर बहुत सुना है, बट आज तक समझ में नहीं आया मोल है क्या। तो सुनो, मोल कुछ नहीं है बेटा, एक संख्या को बोलते हैं। ये जो नंबर देख रहे हो ना आप, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, हाँ सर, तो इस नंबर को अपन बोलते हैं एक मोल। अरे एक मोल कुछ भी हो सकता है। मैंने बोला एक मोल मार्कर है मेरे पास, तो कितने मार्कर है मेरे पास? Six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री मार्कर्स हैं मेरे पास, तो एक मोल इस संख्या को बोलते हैं। अच्छा इतना आसान? अरे बिल्कुल, मैंने बोला आपके पास एक मोल डीवी बाबा है। <laughs> बच्चे प्यार से मुझे डीवी बाबा बोलते हैं, ठीक है। एक मोल डीवी बाबा है आपके पास, तो कितने सारे डीवी बाबा है? Six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री डीवी बाबा है आपके पास, ठीक है। एक मोल समझ में आ गया, ठीक है सर। इस नंबर को बोलते हैं एक मोल, इसको एवोगैड्रो नंबर भी बोलते हैं, इसको Na से भी रिप्रेजेंट करते हैं। कहीं भी Na लिखा हुआ है ऐसे तो मतलब six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, मतलब एक मोल, ठीक है सर।
तो सर बट यहाँ पे तो हम लोग एटम्स के बारे में पढ़ रहे हैं, मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ रहे हैं, तो सर कैसे निकालें कितने मोल है? चल मैं समझा देता हूं। आज के बाद ध्यान रखना, एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट समझा रहा हूं, इससे सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे मेरे बेटा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। वैसे किसी भी एटम का जो वजन होता है ना, एटॉमिक मास, उसको हम एएमयू में लिखते हैं, ठीक है सर। आपको सबको पता है हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है, वन, वन क्या एएमयू। तो बेटा हाइड्रोजन का अगर एटॉमिक मास हमने लिखा है वन एएमयू, तो ये हाइड्रोजन के एक एटम का वजन है, एक एटम का वजन है, ठीक है। बट सर किताबों में तो एटॉमिक मास ग्राम में भी लिखा होता है, तो यस, अगर किसी भी एलिमेंट के, याद रखना इस स्टेटमेंट को, अगर किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक मास को हम ग्राम में लिखेंगे, ग्राम में लिखेंगे तो एक एटम का वजन नहीं, वो उसके एक मोल एटम्स का वजन होता है। ओके ओके, तो वन ग्राम हाइड्रोजन में एक मोल हाइड्रोजन एटम होंगे, वन एएमयू हाइड्रोजन में हाइड्रोजन का एक एटम होगा, ठीक है सर, आ गई। तो इस स्टेटमेंट को अपनी आत्मा में संभालो। किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक मास को यदि एएमयू में लिख रहे हो तो एक एटम का वजन है, अगर उसी के एटॉमिक मास को ग्राम में लिख दिया तो उसके एक एटम का वजन नहीं, एक मोल एटम्स का वजन होता है। अब ऐसे सोचो मेरे साथ, मिलके सोचो, ऑक्सीजन का एटॉमिक वेट कितना होता है? आठ, आठ पढ़ा है ना, हाँ। अगर मैं बोलूं ऑक्सीजन का एटॉमिक मास आठ, <laughs> एटॉमिक नंबर है रे पगले, हाँ सर बिल्कुल। तो एटॉमिक मास ऑक्सीजन का कितना? सोलह होता है, ठीक है सर, सोलह होता है। देखो फ्लो फ्लो में क्या <laughs> तो चलो ऑक्सीजन का एटॉमिक मास हमने पढ़ा है सोलह होता है, सोलह क्या एएमयू, तो सोलह एएमयू ऑक्सीजन, एक एटम का वजन ऑक्सीजन के, ठीक है। अगर मैं बोलूं सोलह ग्राम ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के एक एटम का वजन नहीं है, ऑक्सीजन के एक मोल एटम का वजन है, ठीक है सर। ये चीज तो बिल्कुल क्लियर हो गई। अब नंबर ऑफ मोल निकालते कैसे हैं सर? एटम्स के मोल निकालने हो, ठीक है, तो कैसे निकालेंगे? तो बेटा इसको अपने अपनी आत्मा में संभालो। आपके गिवन मास बाय, अगर एटम है तो एटॉमिक मास लिख देना, अगर मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल के मोल निकालने हैं नंबर ऑफ मोल, तो गिवन मास है ना बाय मॉलिक्यूलर मास लिख देना, ठीक है। एटम है तो एटॉमिक मास नीचे, अगर मॉलिक्यूल है तो नीचे मॉलिक्यूलर मास लिख देना, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन के थ्रू मैं समझाता हूं। और एक चीज और, एक चीज और बेटा, कुछ प्रेशर टेम्परेचर की कंडीशन होती है जिसे हम बोलते हैं एनटीपी और एसटीपी, ओके। और इनमें बेटा बस एक चीज याद रखनी है आप लोगों को, दुनिया की कोई भी गैस होना, कोई भी गैस, कोई भी गैस हो दुनिया की, उसका एक मोल देखा गया है एनटीपी और एसटीपी पर 22.4 लीटर वॉल्यूम घेरता है। इस बात को जीवन भर याद रखना, दुनिया में कोई भी गैस हो उसका एक मोल 22.4 लीटर वॉल्यूम घेरता है। ठीक है सर, बिल्कुल समझ में आ गया। एक एक चीज जो भी अभी तक पढ़ाई है आओ समराइज करते हैं। बिल्कुल जो जो आपको जानना था वो सब समराइज कर लेते हैं। सबसे पहला एटॉमिक मास क्या होता है, आओ मेरे साथ मिलकर समराइज करो। एटॉमिक मास होता है एक एटम का वजन, ठीक है, उसके निकालने की यूनिट क्या है, एएमयू होती है। व्हाट इज वन एएमयू? एक कार्बन एटम के वजन का एक बटे बारहवां हिस्सा होता है। और ये कितना आता है वजन? ये आता है one point six six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। बहुत छोटा वजन है। ठीक है सर, आगे बात समझ में। फिर, फिर मैंने क्या बताया, मोल क्या होता है। इस नंबर को अपन बोलते हैं एक मोल, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ओके सर जी, मोल कैसे निकालते हैं? एटम्स के मोल निकालने हो तो given mass by atomic mass, अगर मॉलिक्यूल के मोल निकालने हो तो given mass by molecular mass. एक चीज और याद रखनी है, कोई भी गैस हो एट एनटीपी और एसटीपी, ठीक है, एनटीपी और एसटीपी भी लगभग लगभग एक मोल गैस कोई भी हो वो 22.4 लीटर वॉल्यूम घेरती है। इतनी स्टेटमेंट से आप बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे बेटा कर सकते हो जो NEET में पूछे जाएंगे। अब आओ अपन अब क्वेश्चन करते हैं, जितनी जरूरत थी अब आगे वाले क्वेश्चन करने के लिए उतना हमें एक आइडिया लग गया ब्रीफ में। तो चलो आओ अब क्वेश्चन करते हैं, अब परफेक्ट हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो भाई इस प्रकार का एक क्वेश्चन आ सकता है आपके सामने, कई बार आया हुआ है ऐसा question, which has maximum number of atom. देखो यहां कार्बन दिया है, अगर केवल एलिमेंट लिखा हो ना तो समझ जाना एटम दिया हुआ है। तो ये ब-, 24 ग्राम कार्बन एटम है, ओके। 56 ग्राम आयरन एटम्स हैं, ओके, क्योंकि केवल सिंबल लिखा हुआ है, ठीक है सर। तो अब ये पूछ रहा है किसमें सबसे ज्यादा एटम है। बेटा एक मोल एटम का मतलब सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री एटम, तो दो मोल एटम कितने हो जाएंगे? अरे सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री का डबल हो गया ना दो मोल। एक मोल में जब सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री एटम, तो दो मोल में उसका डबल हो जाएगा ट्वेल्व इंटू, सही बात है। तो किसमें सबसे ज्यादा एटम है ये निकालने के लिए आए तो बेटा नंबर ऑफ मोल निकाल लो। नंबर ऑफ मोल कैसे निकलेंगे? कार्बन के 24 ग्राम में गिवन वेट 24 बाय एटॉमिक वेट 12, दो मोल कार्बन एटम है। बहुत बढ़िया सर, बिल्कुल। अब ऐसे ही यहां, यहां भी एटम ही दिया है, अगर एटम दिया हो तो आप कैसे निकालोगे moles of atom? Given weight by atomic weight. तो गिवन वेट है 56, एटॉमिक वेट भी आयरन का 56 होता है बेटा, हाँ देखना ये एटॉमिक वेट दिए हुए इधर, ठीक है। तो ये तो एक मोल आयरन एटम है, तो बता किसमें ज्यादा होंगे, दो मोल कार्बन में ज्यादा होंगे या एक मोल आयरन में? अरे दो मोल कार्बन में ज्यादा होंगे ना बेटा, शाबाश। सेम वे यहां पर आ जाओ, Number of mole of aluminium atom, given weight by atomic weight. Given weight 27 है, एटॉमिक वेट भी 27 दिया हुआ है, इसमें भी एक मोल एल्यूमिनियम एटम, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। ऐसे ही 108 ग्राम सिल्वर दिया है, इसमें भी सिल्वर के निकालो मोल्स ऑफ एटम, ठीक है, तो गिवन वेट 108 है, एटॉमिक वेट भी 108 है। लो जी, सबसे ज्यादा एटम किसमें होंगे जल्दी बोलो, सबसे ज्यादा एटम होंगे बेटा जी इसके अंदर, क्योंकि दो मोल एटम हैं। आ गया समझ में, कितना आसान था। कोई भी एटम दिया हो, है ना, कोई भी एलिमेंट दिया है, उसका वजन दिया है गिवन वेट, तो कितने मोल एटम होंगे, गिवन वेट बाय उसी एलिमेंट का एटॉमिक वेट, ठीक है सर, ये तो बहुत आसान है। अगला धीरे धीरे लेवल बढ़ाएँगे, ठीक है। हाँ अगला देखो, the largest number of molecule. अब इसने मॉलिक्यूल, बेटा वाटर क्या होता है, एच टू ओ। अब कई बच्चे ये पूछ रहे हैं सर मॉलिक्यूल ही नहीं पता, तो घबरा मत, जब भी दो या दो से ज्यादा एटम चिपकते हैं तो मॉलिक्यूल बनता है। ये देखिए मॉलिक्यूल है एक तरीके से, कैसे, दो हाइड्रोजन के एटम, एक ऑक्सीजन का एटम। हाँ सर, ठीक है सर, यहाँ पे तो सर मॉलिक्यूल दिए हुए हैं, पिछले क्वेश्चन में सब एटम थे, है ना, हाँ एलिमेंट्स थे ना, हाँ, और यहाँ पे तो सर मॉलिक्यूल दिए हैं, तो सर अब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कैसे निकालेंगे, तो जिसमें सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स के मोल्स होंगे, अरे मोल का मतलब क्या, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, जिसके, जिस मॉलिक्यूल के सबसे ज्यादा मोल होंगे, मतलब उसमें उतने ज्यादा मॉलिक्यूल होंगे। तो चलो निकालते हैं, आ जाओ। अब यहाँ पे तो आपको मॉलिक्यूल का वजन दिया है, तो मॉलिक्यूल के मोल निकलेंगे कैसे, given weight by molecular weight. इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल, दो हाइड्रोजन मेरे साथ साथ करो ना, देखो कईयों को आ रहे होंगे बट घबराना मत, कुछ कुछ चीजें सीखते जाओगे सारे लोग, ठीक है, साथ साथ प्रैक्टिस करो ना। तो लो मॉलिक्यूलर वेट 18 होता है बेटा पानी का, निकाल लिया, दो हाइड्रोजन का दो, एक ऑक्सीजन का 16, छत्तीस बाय अठारह कितने, दो मोल पानी है मेरे बेटा 36 ग्राम पानी में। अब इसमें आ जाओ, सीओ भी मॉलिक्यूल है क्योंकि दो एटम चिपक रहे हैं, तो कैसे निकालेंगे moles of molecule, given weight 28 by molecular weight, CO का मॉलिक्यूलर वेट, कार्बन 12 और एक ऑक्सीजन 16, 12 16 28। लो जी एक मोल सीओ है, हाँ सर, तो मॉलिक्यूल के मोल इसमें ज्यादा है, इसमें कम है, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी इसमें ज्यादा होंगे क्योंकि मोल्स ऑफ मॉलिक्यूल इसमें ज्यादा है। बहुत बढ़िया। अब इसमें निकालो 46 gram ethyl alcohol, given weight 46 है, इथाइल अल्कोहल ये होता है इथेनॉल, ओके, इसका भी मॉलिक्यूलर मास निकालो, 12 दूनी 24 और 16, ठीक है ना, कितने हो गए 40 और 6 46, मॉलिक्यूलर वेट 46 ही आया, एक मोल इथेनॉल है, ठीक है जी। अब इसमें निकालो तो इसमें कितने मोल होंगे? Given weight by molecular weight. तो बेटा सोलह पंजे अस्सी, इसका मॉलिक्यूलर वेट सोलह पंजे अस्सी है ना, और ये अट्ठाईस, एक सौ आठ। तो लो जी ये तो दो से गया, ये तो वन बाय टू मोल है। सबसे ज्यादा मोल किसमें है बेटा? सबसे ज्यादा मोल मॉलिक्यूल के इसमें है, तो सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल की संख्या मेरे बेटा इसमें ही होएगी। तो आज के बाद इन दो क्वेश्चन से एक चीज तो समझ में आ गई, क्या सर? अगर एटम्स का वजन दिया है तो कैसे निकालेंगे moles? Given weight by atomic weight. अगर मॉलिक्यूल्स का वजन दिया है तो कैसे निकालेंगे मॉलिक्यूल के mole? Given weight by molecular weight. ठीक है सर, आ गई इतनी सी बात समझ में। अब हम क्या करने जा रहे हैं, अब ध्यान से देखना। अब इस क्वेश्चन में आपको मजा आ जाएगा। अभी तक बेटा चीजें थी सिखाने वाली, अब है आपको टेस्ट करने वाली, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन NEET में कई बार आया हुआ है। कम ऑन, इसको करके दिखाओ, मेरे साथ सोचो और करो। चलो मैं कराता हूं, ध्यान से देखना, ठीक है। जिससे हो रखा है वो पॉज करके करो सॉल्व बेशक, ठीक है। हाँ ठीक है sir. A sample of calcium phosphate contains 8 mole of oxygen atoms. The number of mole of calcium atom in the sample. तो घबराना मत, कैसे करना है। कैल्शियम फॉस्फेट है बेटा, बहुत ध्यान से देखो इसको। इसमें कह रहा है 8 मोल ऑक्सीजन एटम है, तो कैल्शियम के कितने मोल एटम होंगे? तो घबरा मत, फॉर्मूले से देख, हमें साफ-साफ पता लग रहा है अगर 3 कैल्शियम एटम है, अगर 3 कैल्शियम एटम है तो उस समय ऑक्सीजन 4 दूनी 8, तो उस समय 8 ऑक्सीजन एटम है। फॉर्मूले से पता लग गया। यस सर, अगर कैल्शियम के 3 एटम होंगे तो उस समय ऑक्सीजन के 8 एटम होंगे। तो सेम वे इसको ऐसे लिख सकता हूं, तो अगर 3 मोल कैल्शियम एटम होंगे तो उस समय 8 मोल ऑक्सीजन एटम होंगे। हाँ सर, फॉर्मूले से साफ-साफ दिख रहा है, बिल्कुल सर, एब्सोल्युटली राइट। तो चलो अब तो आंसर आ गया। तो ये पूछ रहा है अगर 8 मोल ऑक्सीजन एटम है तो कैल्शियम के कितने मोल होंगे? तो जब 8 मोल ऑक्सीजन एटम तो 3 मोल कैल्शियम होएगा मेरे बेटा, तो इसमें आंसर हो जाएगा 3। बहुत बढ़िया, आ गया समझ में, कितना आसान था। चलो अब अगला क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जो बच्चा करेगा वो मेरा जबरदस्त बच्चा कहलाएगा, ठीक है। चलो मैंने ये बोला हाउ मैनी मोल्स, जल्दी से बताना आप लोग, हाउ मैनी मोल्स ऑफ हाँ magnesium phosphate, okay, how many moles of magnesium phosphate contains, contains 2 mole oxygen atoms. जल्दी से बताओ आप सोच के, बिल्कुल मिलता जुलता क्वेश्चन है बेटा, बट वही ना डाटा चेंज कर सकता है। देखो जो मैं सिखा रहा हूं यही कंसेप्ट पे सारे क्वेश्चन आएंगे, डाटा अलग-अलग हो सकता है, कंसेप्ट वही रहेगा। तो चलो ऐसा क्वेश्चन आएगा कैसे करेंगे, how many moles of magnesium phosphate contains 2 mole oxygen atom. तो बिल्कुल मत घबराओ, फॉर्मूले से पता लग रहा है बेटा जी, साफ-साफ देख लो ना, फॉर्मूले से पता लग रहा है अपन को। ओके हमको क्या पता लग रहा है कि अगर मैग्नीशियम तीन, मतलब इसको देखो आठ मोल ऑक्सीजन, देखो चार दूनी आठ, आठ मोल ऑक्सीजन, अब समझना इस चीज को, इसने अब ये पूछा है, थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज किया है कि कितने मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में दो मोल ऑक्सीजन एटम होंगे। तो साफ साफ दिख रहा है आठ मोल ऑक्सीजन एटम एक मोल में, भाई एक मॉलिक्यूल में आठ मोल ऑक्सीजन एटम है, एक मॉलिक्यूल में आठ ऑक्सीजन एटम है, तो मतलब आठ मोल ऑक्सीजन एटम होते हैं एक मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में, राइट। अब ये पूछ रहा है भाई आठ मोल, फॉर्मूले से पता लग गया, आठ मोल ऑक्सीजन एटम एक मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में है, तो दो मोल कितने में होएगा, यूनिटरी मेथड, तो ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये। हाँ सर ये तो यूनिटरी मेथड है। अजी यूनिटरी मेथड सबको पता है ना, दो संतरे चार रुपए के, तो छह संतरे कितने के, तो कैसे करते हैं, ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये, तो वही किया है। आठ मोल ऑक्सीजन एटम हमें दिख रहे हैं, एक मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में है। हाँ सर एक मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में आठ मोल ऑक्सीजन एटम है, तो आठ मोल ऑक्सीजन एटम एक मोल मैग्नीशियम फॉस्फेट में, तो पूछ रहा है दो मोल ऑक्सीजन एटम कितने में होएगा, तो ये डिवाइड बाय ये इनटू में ये। हाँ सर वन बाय फोर मोल आ गया सर। अब ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा हिला के रख देंगे, पक्का, सच्ची बोलो, आ गया ना भाई, बहुत बढ़िया। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये मोल पोल पे और भी क्वेश्चन आते हैं क्या, अब इसको देखो। अब मेरे बेटा अब ये पूछ रहा है if the number of moles in point one two milligram of acetic acid is इतना, okay what will be the value of P. ऐसा क्वेश्चन आ सकता है मेरे बेटा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। अब कह रहा है भाई मोल ही तो निकालने हैं, बच्चा कह रहा है भाई ये तो मॉलिक्यूल है, एक से ज्यादा एटम है, तो सर बच्चा पता क्या गलती करता है, सर नंबर ऑफ मोल तो निकालना आपने बताया हुआ है, given weight by molecular weight, sir direct निकाल लेंगे सर। बट इसमें एक चीज याद रखना, जो ये गिवन वेट है ये ग्राम में होना चाहिए, यहाँ पे मिलीग्राम में दिया हुआ है, तो ये बच्चा गलती कर देता है, तो इसको मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है। और ध्यान रखना वन मिलीग्राम इज टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम, मिली का मतलब ही होता है टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है सर। तो मोल तो निकल जाएँगे सर, गिवन वेट पॉइंट वन टू मिलीग्राम, तो इसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो लो जी टेन की पावर, ओके गिवन वेट ये बाय मॉलिक्यूलर वेट, इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो सर, दो कार्बन है, बारह दूनी चौबीस, हाइड्रोजन तीन और एक चार, चार हाइड्रोजन का वजन चार, ठीक है, ऑक्सीजन दो, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है सर जी, बहुत बढ़िया सर जी, जीरो, इधर हासिल गई साठ, लो जी लो।
बहुत आसान है। अब मेरे बेटा जी अब क्या कर दो, इसको पॉइंट को हटाऊंगा तो नीचे में हंड्रेड आ गया टेन की पावर टू, और ये हो गया बारह पंजे साठ, बहुत बढ़िया। तो one by five into ten की पावर टू है, ऊपर जाके minus two, minus three, minus two, minus five, बहुत बढ़िया। और वन बाय फाइव को लिख सकता हूं पॉइंट टू इंटू टेन की power minus five. Okay, decimal को इधर खिसकाऊंगा तो टू इंटू इधर एक पावर नेगेटिव में बढ़ जाएगी। लो जी लो, टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, और ये बोल रहा है मोल इतने हैं तो टू इंटू टू, तो बेटा रिलेट करो तो P is two. What is the value of P? P is two. और झूठ ना बोलो तो यहाँ पे हम एक चीज सीख गए। <laughs> तो, तो भाई यहाँ पे अपन एक चीज सीख गए, अगर आपको वेट दिया हुआ है तो यूनिट देख लेना, वो गिवन वेट ग्राम में लेना है तब मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड करके मोल निकालना है। आसान है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ जाते हैं मेरे बेटा जी। अब ये है, अब यहां पे बच्चा गलती करता है, सर अभी तक तो एटम दिए थे तो एटम के मोल पूछ रहा था, मॉलिक्यूल दिए थे मॉलिक्यूल का वजन दिया था मॉलिक्यूल के मोल पूछ रहा था। अब सर यहां तो दिया तो मॉलिक्यूल का वजन है, तो अब मोल नहीं पूछ रहा मॉलिक्यूल के, अब नंबर ऑफ प्रोटॉन पूछ रहा है। इसको कैसे करेंगे सर? अगर मॉलिक्यूल के मोल पूछता वो तो आपने बता दिया है, given weight by molecular weight, इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा? कार्बन बारह, सोलह दूनी बत्तीस, चवालीस। तुम्हारे लिए करके बता रहा हूं, मुझे तो याद है सब। <laughs> तो ठीक है भाई, ठीक है सर जी, बहुत बढ़िया सर जी। चवालीस दूनी अठासी, दो बाय दस, सर पॉइंट टू मोल है सीओ टू के, क्योंकि given weight by molecular weight किया था, है ना, और मॉलिक्यूल तो number of moles of molecule आ गए, पॉइंट टू मोल सीओ टू है सर, बट ये तो पूछा ही नहीं है, मॉलिक्यूल के मोल तो पूछे ही नहीं, मॉलिक्यूल की संख्या तो पूछी नहीं है, इसने तो पूछा है कितने प्रोटॉन होंगे। तो घबरा मत, क्या कर मेरे बेटा, पॉइंट टू मोल सीओ टू में सीओ टू के मॉलिक्यूल की संख्या निकाल ले, ठीक है, वही ट्वेंटी थ्री कुछ याद करो मोल वाले टर्म में कैसे करेंगे, सुन, हमको पता है एक मोल सीओ टू में कितने मॉलिक्यूल होंगे, जल्दी बोल। एक मोल का मतलब अजी वही सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री मॉलिक्यूल होंगे सीओ टू के। हाँ सर, एक मोल सीओ टू में इतने मॉलिक्यूल होते हैं तो एट पॉइंट एट ग्राम में तो पॉइंट टू मोल सीओ टू था, तो जब एक मोल सीओ टू में इतने मॉलिक्यूल तो पॉइंट टू मोल सीओ टू में कितने, अरे बोलो बोलो बोलो, यूनिटरी मेथड भैया, एक मोल सीओ टू में इतने मॉलिक्यूल तो पॉइंट टू मोल सीओ टू में कितने, तो ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये, इतने मॉलिक्यूल होंगे CO2 के। ओके, ये तो CO2 के मॉलिक्यूल की संख्या आ गई, छह दूनी बारह पॉइंट है, तो लो जी 1.2 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल हैं CO2 के। बट अभी भी ये नहीं पूछा सर, इसने तो प्रोटॉन पूछे हैं। अब प्रोटॉन कैसे निकालेंगे? एक मॉलिक्यूल में प्रोटॉन की संख्या निकाल लो, ठीक है, ओके। प्रोटॉन होता है किसी भी एटम में atomic number is equal to number of proton. Carbon का एटॉमिक नंबर 6 होता है, एक ही कार्बन है तो एक कार्बन में तो 6 प्रोटॉन। अब इस CO2 के एक मॉलिक्यूल में दो ऑक्सीजन एटम है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8, तो एक ऑक्सीजन एटम में 8 प्रोटॉन, तो दो ऑक्सीजन एटम में 16 प्रोटॉन। ओके, तो एक मॉलिक्यूल में प्रोटॉन आ गए 16 और 6, कितने मेरे बेटा 22। तो एक मॉलिक्यूल में 22 प्रोटॉन होते हैं CO2 में। ओके, तो एक मॉलिक्यूल में 22 प्रोटॉन, तो, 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 तो 8.8 ग्राम में तो इतने मॉलिक्यूल थे। जब एक मॉलिक्यूल में 22 प्रोटॉन तो इतने मॉलिक्यूल में कितने प्रोटॉन, 22 से गुणा कर दो। ओहो, yes sir, yes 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 yes, absolutely right sir. 22 into है ना, तो ये हो गया मेरे बेटा, तो ये कितना आ जाएगा आपका, ठीक है ना, अरे जल्दी से बता दो ये कितना आ गया मेरे बच्चे, ठीक है। तो ये हो गया आपका उधर 220 और 24, 244। ओ इसमें से तो कोई सा भी आता हुआ मुझे नहीं दिख रहा है, एक है कि नहीं, हाँ दो सौ चौवालीस टू पॉइंट वन, तो आंसर होगा डी होगा। तो इतने प्रोटॉन होंगे मेरे बेटा। हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल आ गया समझ में, आसान है भाई, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। हाँ सर बिल्कुल आसानी। समझो जब भी मान लो इलेक्ट्रॉन पूछता तो क्या करते, पहले 8.8 ग्राम CO2 में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकाल लेते अपन, फिर एक मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रॉन निकालते, कितने हैं, प्रोटॉन के बराबर ही होते हैं इलेक्ट्रॉन, है ना, हाँ तभी तो न्यूट्रल है, तो 22 प्रोटॉन है एक मॉलिक्यूल में तो 22 ही इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन भी मॉलिक्यूल की संख्या का 22 गुना कर देते हैं अपन लोग, ठीक है। तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन भी निकाल लोगे ना, सच्ची बोलो और झूठ ना बोलो मेरे शेरों, शाबाश। अब, अब देखो एवरेज एटॉमिक मास कब यूज होता है, कब इसके ऊपर आता है बेटा क्वेश्चन, तो समझना बेटा। एक चीज होती है आइसोटोप, बहुत ध्यान से सुनना, आइसोटोप, हाँ सर सुना है। आइसोटोप सेम एलिमेंट के प्रकृति में हमने एक से ज्यादा प्रकार के एटम देखे हैं जिनका एटॉमिक नंबर तो सेम होता है बट एटॉमिक मास डिफरेंट होता है बेटा। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल क्लोरीन के ना नेचर में दो प्रकार के एटम पाए जाते हैं, एक सी एल थर्टी फाइव, एक C L thirty seven. Okay, मतलब कुछ क्लोरीन के एटम ऐसे पाए जाते हैं जिनका एटॉमिक मास 35, कुछ क्लोरीन के एटम ऐसे पाए जाते हैं जिनका एटॉमिक मास 37 AMU देखा गया है। तो ऐसे केस में हम क्लोरीन का एटॉमिक मास क्या बोलेंगे? तो फिर हम एवरेज निकाल लेते हैं इन दोनों का। अच्छा, तो हम एवरेज एटॉमिक मास तब निकालते हैं जब किसी भी एलिमेंट के एक से ज्यादा आइसोटोप पाए जाते हैं। अब वो कैसे निकालते हैं, अब उसको बहुत बहुत ध्यान से देखना सारे बच्चे, ठीक है सर। अब ये कह रहा है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है बेटा एवरेज एटॉमिक मास का, तो बहुत ध्यान से देखना। ये कह रहा है भाई आइसोटोप है आयरन का चौवन वाला, छप्पन वाला और सत्तावन वाला। चौवन वाला प्रकृति में पांच प्रतिशत है, पांच परसेंट, छप्पन वाला नब्बे परसेंट है और बेटा फिफ्टी सेवन वाला फाइव परसेंट है। तो एटॉमिक मास क्या होएगा? अब देखो चौवन वाला भी एटम है प्रकृति में, छप्पन वाला भी है और फिफ्टी सेवन वाला भी है। तो हम एवरेज निकालते हैं। कैसे निकालेंगे? बिल्कुल मत घबराना, मैं तुम्हें क्या बताता हूं ना, सिंपल सा एवरेज एटॉमिक मास निकालने का एक तरीका बता देता हूं। हमेशा ये फॉर्मूला लगा देना, आपका हमेशा सही आ जाएगा। जिसका जो वजन है उसको उसकी परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर दे, ठीक है सर, हाँ सर बिल्कुल बिल्कुल। छप्पन वाले का है नब्बे प्रतिशत, तो उसकी परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर दे, प्लस है ना, प्लस प्लस सत्तावन वाला है पांच प्रतिशत, तो इसके एटॉमिक मास को इसकी परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर दिया, सबको ऐड कर दिया और हंड्रेड से डिवाइड कर दे। हैं इतना टुच्चा, अजी बस इतना टुच्चा, कुछ नहीं करना होता मेरे बेटा। जो जो एटॉमिक मास वाला है वह चौवन एटॉमिक मास वाले का परसेंटेज है पांच, तो चौवन इंटू पांच प्लस छप्पन वाले का नब्बे, छप्पन इंटू नब्बे प्लस सत्तावन इंटू पांच, सौ से डिवाइड कर दो, बस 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 आ गई जी एवरेज, आ गया एवरेज एटॉमिक मास। है इतना आसान, करो करो करो, देखो आ गया होगा। पांच चौक बीस, दो, दो सौ सत्तर आ गया ये, प्लस नौ छिक चौवन, पांच, पांच निम पैंतालीस और पांच पचास, ओके, पांच सत्ते पैंतीस, तीन, पांच पच्चे पच्चीस और तीन अट्ठाईस, ओके, बाय हंड्रेड। अब देखो कर लो मेरे बेटा इसको सॉल्व, जीरो जीरो जीरो, ये तो हो गया पांच, ठीक है, फिर आठ चार बारह, बारह और सात उन्नीस, हासिल गई एक, ठीक है, तीन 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 दो पांच, लो जी पांच पांच नौ पांच बाय हंड्रेड, तो ये आ गया होगा पचपन दशमलव नौ पांच। अरे वाह, यही है average atomic mass, B must be the right answer. तो एवरेज एटॉमिक मास ये पता लग गया कब निकलता है? हाँ सर पता लग गया, जब किसी भी एलिमेंट के एक से ज्यादा एटम पाए जाते हैं जिनका एटॉमिक मास डिफरेंट हो, तो बस उसमें कुछ नहीं करना होता, जिसका जो एटॉमिक मास हो उसको उसी की परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर दो और सबको ऐड कर दो और हंड्रेड से डिवाइड, दैट्स इट, आ गया जी एवरेज एटॉमिक मास। अरे वाह सर जी, दिल खुश कर दीता मास्टर जी, सच्ची बोलो, number of atom, number of molecule, number of proton, electron, है ना, एवरेज एटॉमिक मास, सब कर दोगे? यस, सारी चीज कवर कर दी सर जी आपने तो आधे घंटे में। हाँ मेरे बेटा जी, अब हम लोग मेरे बेटा आगे बढ़ते हैं और अगली वाली चीज पर अपन चलते हैं। अब मैं कराऊँगा आपको बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, एम्पिरिकल फॉर्मूला कराने जा रहा हूँ मैं अपने बच्चे को। अब अपन करते हैं बेटा जी एक बहुत ही मजेदार वाला टॉपिक, है ना, एम्पिरिकल एंड मॉलिक्यूलर फॉर्मूले। तो करें मेरे बेटा, एम्पिरिकल पे क्वेश्चन आ जाता है कभी-कभी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब देखो कैसे करना है, सब लोगों को बहुत बहुत ध्यान से देखना। एम्पिरिकल फॉर्मूला देखो, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या बताता है। जैसे मैं एक सिंपल सी बात करूँ आपसे, ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, पहले डिफरेंस समझ लो दोनों में अच्छे से, फिर क्वेश्चन करने में भी मजा आएगा, ठीक है। ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बोलो बोलो ना, सबको पता है, चिल्ला के बोलो, ठीक है, C six H twelve O six. इसको देख के क्या पता लग रहा है, इसको देख के ये पता लग रहा है कि ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल में छह कार्बन के एटम, बारह हाइड्रोजन के एटम, छह ऑक्सीजन के एटम होते हैं। तो एग्जैक्ट संख्या पता लगती है हर एक प्रकार के एटम्स की। बिल्कुल सर, बट जो एम्पिरिकल फॉर्मूला होता है ना किसी भी मॉलिक्यूल का, वो एटम्स की एग्जैक्ट संख्या नहीं बताता, उनके बीच में स्मॉलेस्ट होल नंबर रेशियो दिखाता है। मैं कहता हूँ स्मॉलेस्ट होल नंबर रेशियो निकालो ग्लूकोज में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में, तो क्या करोगे, छह से डिवाइड करो, तो ये हो गया वन, ये हो गया छह दूनी बारह, तो लो ये कहलाएगा ग्लूकोज का एम्पिरिकल फॉर्मूला। ये था मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ग्लूकोज का, ये ग्लूकोज का एम्पिरिकल फॉर्मूला। तो एम्पिरिकल फॉर्मूला किसी भी मॉलिक्यूल में डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के बीच में स्मॉलेस्ट होल नंबर रेशियो बताता है। ओके सर जी, समझ में आ गया। Empirical formula is the simplest whole number, मतलब सिंपलेस्ट मतलब smallest whole number ratio of atoms present in a molecule. ठीक है सर, आ गया समझ में अच्छे से सर। अब इस पर क्वेश्चन कैसे आते हैं, मैं क्वेश्चन करने सिखाता हूं, फॉर्मूले रटने ही नहीं है मेरे बेटा, कंसेप्ट पता है ना तो बिना फॉर्मूलों के भी चीजें हो जाती हैं, ठीक है ना। तो इस चीज को ध्यान रखना, कंसेप्ट आना बहुत जरूरी होता है बेटा। फॉर्मूले रटने से कभी भी कोई बच्चा बहुत अच्छा नहीं कर पाया। और तुम भी देखो ना, आज तक इतने आदि अनादि काल से फॉर्मूले रटते आए हो, सच्ची बोलो कुछ हुआ क्या? नहीं। कंसेप्ट समझना जरूरी होता है, बाकी तो <laughs> सब हवाबाजी है बेटा। <laughs> तो चलो शुरू करते हैं। एम्पिरिकल पे क्वेश्चन कैसे आते हैं, एक क्वेश्चन से आपको समझ में आ जाएगा। बिल्कुल पहले एक बेसिक चीज समझाता हूं, परसेंटेज कंपोजिशन क्या होता है, क्योंकि एम्पिरिकल फॉर्मूले के क्वेश्चन में परसेंटेज कंपोजिशन दी होती है। पहले निकालते कैसे, क्या मतलब है, पहले वो मतलब समझते हैं। अब ये कह रहा है ये बहुत ही टुच्चा क्वेश्चन है कंसेप्ट बनाने के लिए, ठीक है। Percentage composition of carbon in methane, methane में कार्बन की परसेंटेज निकालनी है बेटा। फॉर्मूला लिखो पहले, साफ साफ पता लग गया। एक मीथेन के मॉलिक्यूल में एक कार्बन एटम है, चार हाइड्रोजन एटम है। इसमें कार्बन की, कार्बन की आपको परसेंटेज निकालनी है। तो किसी भी एलिमेंट की अगर परसेंटेज निकालनी है किसी भी कंपाउंड में तो क्या करो, पूरे मॉलिक्यूल का वजन लिख लो। कार्बन बारह, हाइड्रोजन चार, है ना, सोलह, मीथेन का वजन सोलह, पूरे मॉलिक्यूल का वजन नीचे। इसमें कार्बन कितना है, कार्बन बारह है। हाँ सर, अगर मीथेन सोलह ग्राम है तो कार्बन उसमें बारह ग्राम है, तो लो कार्बन का वजन बाय पूरे मॉलिक्यूल का वजन तो इंटू हंड्रेड, लो जी परसेंटेज ऑफ कार्बन आ गई। अगर हाइड्रोजन की परसेंटेज निकालनी होती मीथेन में तो क्या करते, पूरे मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन का वजन वो चार ग्राम है बाय पूरे मॉलिक्यूल का वजन, तो वो ऐसे निकल जाता। अरे वाह सर, इतना आसान। हाँ, तो किसी भी मॉलिक्यूल में किसी भी एलिमेंट का हम वेट परसेंटेज ऐसे निकाल सकते हैं। ठीक है सर, ये तो बहुत ही आसान था सर, बहुत ही आसान है बिल्कुल सर। ये हो गया चार तीन चौक बारह, चार, ये हो गया पच्चीस, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पिचहत्तर प्रतिशत कार्बन है भैया। ठीक है, तो ये आ गया मतलब समझ में परसेंटेज कंपोजिशन। इस पर भी क्वेश्चन कभी आ जाता है तो मेरा बच्चा कर देगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अगला देखते हैं। अब मेरे बेटा एम्पिरिकल फॉर्मूला कैसे आना है, सब लोगों को अब बहुत ध्यान से देखना। ओके करें, सुनो सुनो सुनो, इसमें सब कुछ इन्वॉल्व हो जाएगा। ठीक है, जो भी पूरा एम्पिरिकल फॉर्मूले का कंसेप्ट है पूरा इन्वॉल्व हो जाएगा इसमें। अगर किसी को आता है तो करो, चलो मैं कराता हूं। अगर किसी को आता है तो पॉज करके करो, ठीक है। हाँ, जिसको नहीं आता वो ध्यान से देख लो, फिर वो एम्पिरिकल फॉर्मूला चुटकियों में उड़ाएगा। ठीक है, an unknown compound of carbon, hydrogen और ऑक्सीजन। एक कंपाउंड है बेटा जिसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। ठीक है भाई, उसमें कार्बन जो है वो 69.77% है। अगर कंपाउंड 100 ग्राम मानूं तो उसमें कार्बन इतने ग्राम होएगा, हाँ, एंड 11.63% अगर कंपाउंड 100 ग्राम है तो उसमें हाइड्रोजन इतने ग्राम होगा, तो रेस्ट कौन होगा, रेस्ट ऑक्सीजन होगा। तो रेस्ट निकाल लो ना मेरे बेटा, कितना बच गया, तो सात तीन दस था ये, ठीक है ना, हाँ एक गया, तो ये चौदह, चार हासिल गई एक, है ना, हाँ, तो दस और एक ग्यारह, एक सात और एक आठ, ये कुल मिला के हो गया इक्यासी दशमलव चार परसेंट। तो रेस्ट मेरे बेटा कौन होगा, रेस्ट आपका हो जाएगा ऑक्सीजन। सौ में से इक्यासी दशमलव चार घाटो तो ये अठारह दशमलव छह आ गया। हाँ सर, बिल्कुल सर, हो गया ना टोटल सौ ग्राम। तो सौ ग्राम में ये इतने ग्राम, तो ये इतने, तो ये इतना होगा भाई साहब, बिल्कुल सर।
अब ये कह रहा है फिर इस कंपाउंड का, इस मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट भी दिया हुआ है और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पूछ रहा है। तो बेटा कभी मत घबराना, क्या करना है, अगर परसेंटेज दी हुई है ना अलग अलग एलिमेंट की, तो सबसे पहले हम एम्पिरिकल फॉर्मूला निकाल लेते हैं। परसेंटेज अगर दी है ना सारे एलिमेंट की, किसी भी कंपाउंड के जितने भी एलिमेंट हैं सबकी अगर परसेंटेज पता है तो एम्पिरिकल फॉर्मूला निकल जाता है। कैसे? आप मोल्स का रेशियो निकाल लो। कैसे निकालेंगे? अरे गिवन वेट से कैसे निकालते हैं? कार्बन एटम के मोल निकालने हैं, given weight by atomic weight, इसका 12, इसका एटॉमिक वेट 1 होता है, given weight by atomic weight, इसका एटॉमिक वेट कितना होता है जल्दी बोलो, 16। लो जी लो, इसके मोल आ गए, इसके मोल आ गए, इसके, ये बेटा मोल रेशियो आ गया, ठीक है। तो मेरे बेटा मोल रेशियो आ गया। अब इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं, तो ये लगभग लगभग कितना आ जाएगा आपका, 70 है तो ये आपका आ जाएगा 12 पंजे 60 होते हैं, बारह छिक बहत्तर, तो बारह पंजे साठ, ठीक है ना, तो लगभग लगभग ये कितना हो गया सत्तानवे, बारह अट्ठे छियानवे, ओके, ये इतने मोल आ गए इसके, इसके लगभग लगभग इतने ही हैं, ठीक है ना। ये करेंगे अगर सोलह एकम सोलह, ठीक है, पॉइंट लगाया तो ये हो गया कितना, ये हो जाएगा आपका 26, बिल्कुल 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 सही बात है, 26 हो गया। फिर सोलह एकम सोलह, दस सौ, सोलह छिक छियानवे, लो जी इसके इतने मोल हैं लगभग लगभग। तो अब सर मोल निकाल लिए, जब भी परसेंटेज दी हो तो एम्पिरिकल फॉर्मूला निकालो पहले। कैसे निकालेंगे? मोल निकाल लिए सबके, तो जो मोल्स का रेशियो होता है वही एटम्स का रेशियो होता है, नंबर ऑफ एटम्स का रेशियो। अब बट मुझे स्मॉलेस्ट निकालना है, तो उसके लिए क्या करते हैं, हम स्मॉलेस्ट मोल से सबको डिवाइड कर देते हैं। स्मॉलेस्ट मोल है 1.16, तो इसको भी 1.6616 से करो, इसको भी 1.16 से करो, इसको भी 1.16 से करो, तो इससे स्मॉलेस्ट मोल रेशियो आ जाएगा। ये आ गया 1, और ये मेरे बेटा ये 11.6 है ना से थोड़ा, तो ये आपका लगभग लगभग 10 पॉइंट समथिंग आएगा, 10.0 समथिंग है ना। हाँ, तो नियरेस्ट इंटीजर तक उसको अप्रोक्सीमेट कर लो, तो लगभग लगभग 10 आ गया। एब्सोल्युटली राइट सर। और इसको भी करें, अगर इसको भी अपन करते हैं मेरे बेटा, तो ये आ जाएगा आपका, हाँ, अट्ठावन बाय ग्यारह पॉइंट छह है ये, ओके, तो ग्यारह पंजे पचपन, तो ये 5 के आसपास आ जाएगा मेरे बेटा, ग्यारह पंजे पचपन, हाँ, तो अप्रोक्सीमेट ये 5 के पास आ गया। तो लो एम्पिरिकल फॉर्मूला जो आ गया मेरे बेटा, C five H ten O one. बस कुछ नहीं करना होता, ये 3 स्टेप याद रखो ना, 3 स्टेप हैं। परसेंटेज दी है सबको एज इट इज लिख लो, रेस्पेक्टिव एटॉमिक मास से डिवाइड करके सबके मोल निकल गए, फिर स्मॉलेस्ट मोल के लिए, स्मॉलेस्ट मोल रेशियो के लिए स्मॉलेस्ट मोल से सबको डिवाइड कर दो और अप्रोक्सीमेट कर लो नियरेस्ट इंटीजर तक। ओके सर, तो सी ये आ गया एम्पिरिकल फॉर्मूला। ओके सर, अब इसका एम्पिरिकल मास निकालना है अपन को। अब इसका एम्पिरिकल मास मेरे बेटा कैसे निकालेंगे, अब उसको बहुत ध्यान से देख लेना है अपन को, ठीक है ना। एम्पिरिकल मास, जैसे मॉलिक्यूलर मास निकालते हैं ना, वैसे ही अपन एम्पिरिकल मास निकालते हैं। तो ये कितना आ गया, बारह पंजे साठ, दस हाइड्रोजन दस और एक ऑक्सीजन सोलह। तो ये आ गया मेरे बेटा जी, ये आ गया सत्तर सोलह, ये छियासी। एम्पिरिकल मास आ गया, मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है। अब घबरा मत, एम्पिरिकल फॉर्मूला तो पता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कैसे निकालते हैं, तो घबराना मत। एम्पिरिकल फॉर्मूले से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है, याद रखना आज के बाद। उसको हम एक नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं एम्पिरिकल फॉर्मूले को, एन से। अब एन कैसे निकाला जाता है, तो एन होता है मेरे बेटा मॉलिक्यूलर वेट उसी कंपाउंड का डिवाइडेड बाय एम्पिरिकल वेट। तो देख यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है, जो एम्पिरिकल मास आया वही मॉलिक्यूलर मास भी है, तो एन वन हो गया, एन वन हो गया। तो बेटा जो एम्पिरिकल फॉर्मूला है वही मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, तो बेटा इसका molecular formula C five H ten O one ही होगा। सच्ची बोल समझ में आया? इस एक क्वेश्चन में सारा एम्पिरिकल मास के सारे कंसेप्ट इन्वॉल्व हो गए। अगर आज के बाद किसी भी कंपाउंड में हर एक एलिमेंट का वेट परसेंटेज दिया है तो आप एम्पिरिकल फॉर्मूला निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हैं पता लग गया? एटॉमिक मास से डिवाइड करो परसेंटेज को, नंबर ऑफ मोल आ गए। फिर स्मॉलेस्ट मोल से डिवाइड करो, जो भी आएगा नियरेस्ट इंटीजर तक ले जाओ, ठीक है सर। तो स्मॉलेस्ट मोल रेशियो आ गया, वही एम्पिरिकल फॉर्मूला है। उससे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है तो कैसे निकालते हैं? N into empirical formula. N कैसे निकलता है? Molecular weight by empirical weight. Empirical weight empirical फॉर्मूले से निकल गया। हमने देखा वन ही आया तो वन है, तो जो एम्पिरिकल फॉर्मूला है वही मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होएगा। अरे वाह सर जी, ये भी कंसेप्ट परफेक्ट हो गया। अब, अब ये देखो भाई, अब ये कह रहा है अ गैसियस मिक्सचर कंटेन्स, ये तो आई थिंक एम्पिरिकल से अलग है, ये थोड़ा सा अलग है, ऐसे ही है। गैसियस मिक्सचर है बेटा, गैस ध्यान रखना, नोबल गैस को छोड़ के कोई भी गैस हो तो मॉलिक्यूल के रूप में रहती है, तो ओ नहीं लेंगे इसको, ओ टू लेंगे। सिर्फ नोबल गैस है जो एटम के रूप में रहती है, ठीक है ना। ओके सर जी, नाइट्रोजन गैस मतलब एन टू, बाकी सब गैस मॉलिक्यूल के रूप में रहती है, ठीक है सर। गैसियस मिक्सचर कंटेन्स है ना oxygen and nitrogen in one is to four by weight ratio, मतलब इसका अगर वन ग्राम है तो इसका फोर ग्राम है। Ratio of their number of molecule, बेटा जी जो नंबर ऑफ मोल का रेशियो होगा वही मॉलिक्यूल्स के नंबर का रेशियो होगा, तो नंबर ऑफ मोल निकाल लो इसके, ये वन ग्राम है तो number of mole given weight by molecular weight, molecular weight बत्तीस हो जाएगा ना, सोलह दूनी बत्तीस, Given weight by molecular weight, ये रेशियो मेरे बेटा निकालना है। तो लो ये कितना आ गया, एक बटे बत्तीस। तो जो नंबर ऑफ मोल का रेशियो वही मॉलिक्यूल्स का रेशियो, जो नंबर ऑफ एटम, जो number of moles of atoms का रेशियो वही नंबर ऑफ एटम्स का रेशियो। ओके सर, तो लो जी यही तो है ये, हाँ तो लो अब इसको सॉल्व कर लेंगे। एक बटे बत्तीस इंटू अट्ठाईस बाय चार कर लो इसको, सात चौक अट्ठाईस, सात बाय बत्तीस आ गया। लो जी ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। आज के बाद किसी भी गैसियस मिक्सचर में दो गैस दिए, उनका वेट रेशियो दिया है, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल का रेशियो क्या होगा, उनके नंबर ऑफ मोल के रेशियो के बराबर। तो नंबर ऑफ मोल कैसे निकालेंगे, वेट को मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड कर दिया, आ गया। और सच्ची बोलो झूठ ना बोलो मेरे शेरों, शाबाश मेरे बच्चों। चलो अब अगला क्वेश्चन करते हैं। हाँ इसको करके बताओ, ये पिछले क्वेश्चन जैसा ही है। Come on, calculate the molecular formula of a compound which contains 20% calcium and 80% bromine. लो जी खत्म, 20% ये है, 80% ये है, हो गया 100%। ठीक है भाई। तो लो जी परसेंटेज दी है तो आंख बंद करके हम एम्पिरिकल फॉर्मूला निकाल सकते हैं। कैल्शियम अगर 20 ग्राम है तो उस समय ब्रोमीन 80 ग्राम होगा। अब एम्पिरिकल फॉर्मूला कैसे निकालेंगे, given weight by molecular atomic weight. तो कैल्शियम का होता है एटॉमिक वेट 40, ब्रोमीन का तो 80 होता है। हाँ सर एटॉमिक वेट दिए भी हुए हैं, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया one by two point five mole, ये वन। अब क्या करेंगे, ये तो मोल रेशियो आ गया, स्मॉलेस्ट मोल रेशियो निकालना है, वही तो नंबर ऑफ एटम्स का स्मॉलेस्ट रेशियो होगा, पॉइंट फाइव है तो पॉइंट फाइव से स्मॉलेस्ट मोल से डिवाइड करते हैं। तो ये आ गया मेरे बेटा वन, ये आ गया two. Empirical formula calcium one bromine two, ये एम्पिरिकल फॉर्मूला है। अब ये क्या कह रहा है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालो, अगर मॉलिक्यूलर वेट 200 है तो एम्पिरिकल फॉर्मूला तो पता लग गया परसेंटेज से। अब कैसे निकालेंगे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, सर बता चुके हैं अभी के अभी, N into empirical formula. Okay sir बहुत बढ़िया। अब एन कैसे निकालेंगे, molecular weight by empirical weight. Molecular weight दिया है 200, एम्पिरिकल वेट एम्पिरिकल फॉर्मूला से निकालो, कैल्शियम 40, एक ब्रोमीन 80, तो दो ब्रोमीन 160। लो एम्पिरिकल वेट भी 200 ही आ गया, एन इस वाले में फिर से 1 आ गया, लो एन वन है तो जो एम्पिरिकल है वही मॉलिक्यूलर वेट है। Right answer must be B. और झूठ ना बोलो, समझ में आ गया मेरे शेरों, सबको आ गया। आज के बाद एम्पिरिकल फॉर्मूले पे कोई भी क्वेश्चन आएगा धज्जियां उड़ा देगा मेरा बच्चा, है कि नहीं? तो कुछ भी मुश्किल है ही नहीं, सब कुछ आसान है बेटा, हैव फुल कॉन्फिडेंस, आता है आपको सब कुछ। ठीक है मेरे बच्चे, बहुत बढ़िया। अब मैं कराने जा रहा हूं बहुत ही मजेदार चीज बेटा, और वो है कंसंट्रेशन टर्म्स। मजा आ जाएगा अब आपको करके, ठीक है। अभी तक की सारी चीज आ रही है, तो अब बेटा अपन लोग शुरू करते हैं बहुत ही मजेदार वाला टॉपिक, कंसंट्रेशन टर्म्स। हाँ भाई, इससे हर साल एक क्वेश्चन NEET में पूछा ही जाता है, तो बहुत बहुत आपको इसमें मजा आएगा। अब इसको ध्यान से देखना। तो भाई सॉल्यूशन में कंसंट्रेशन टर्म्स निकाली जाती हैं, आपने देखा होगा इस पर मोलैरिटी से क्वेश्चन आता है, मोलैलिटी से क्वेश्चन आता है, मोल फ्रैक्शन से क्वेश्चन आता है, तो काफी कुछ इसमें बेटा पूछा जाता है। और इसको अपन लोग देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, और साथ ही साथ मैं आपको फॉर्मूले भी बताता चलूंगा, ठीक है, जो भी कंसंट्रेशन टर्म है, ठीक है जी। तो भाई पहले तो कंसंट्रेशन का मतलब क्या होता है ये अपन लोग समझ लेते हैं। भाई किसी भी सॉल्यूशन में दो चीज होती हैं, एक होता है क्या सॉल्यूट, एक होता है सॉल्वेंट। सॉल्यूट वो होता है जो दूसरे में घुल जाता है, सॉल्वेंट वो होता है जो दूसरे को अपने अंदर घोलता है, ठीक है सर। जनरली सॉल्वेंट ज्यादा मात्रा में होता है और देखा गया है जनरली सॉल्यूट कम मात्रा में होता है, ठीक है सर जी। बस किसी भी सॉल्यूशन में सॉल्यूट की मात्रा को रिप्रेजेंट कर देना ही कंसंट्रेशन कहलाता है। किसी भी सॉल्यूशन में सॉल्यूट की मात्रा को रिप्रेजेंट करना ही कंसंट्रेशन कहलाता है, ठीक है। अब सॉल्यूशन में सॉल्यूट की मात्रा को दिखाने के ना बहुत सारे तरीके हैं, जैसे परसेंटेज बाय मास, मतलब उसमें क्या करते हैं बेटा, ऊपर में सॉल्यूट कितना है सॉल्यूशन में उसका वजन लिखते हैं, नीचे में सॉल्यूशन का वजन लिखते हैं इंटू हंड्रेड, तो सॉल्यूशन में सॉल्यूट का वेट परसेंटेज या मास परसेंटेज आ जाता है। अगर वॉल्यूम परसेंटेज बोले तो ऊपर में वॉल्यूम लिख दो सॉल्यूट का, नीचे सॉल्यूशन का वॉल्यूम इंटू हंड्रेड। फिर कई बार आता है weight by volume percentage, okay, इसमें कैसे करते हैं सर? अजी बड़ा आसान है, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज, ऊपर में वेट ऑफ सॉल्यूट लिखो, नीचे में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लिखो, इंटू हंड्रेड कर दो जी। है इतना आसान है सब कुछ, अजीब बहुत आसान है सारा कुछ। तो ये शुरुआत वाले जो तीन होते हैं ये तो फर्जी कंसंट्रेशन टर्म है, बस इनका मतलब पता होना चाहिए, ठीक है। अब, अब जैसे मैं बोलता हूं ten percent by weight H two S O four solution है, इसका क्या मतलब हुआ? ध्यान रखना सॉल्यूशन का जो नाम होता है ना, सॉल्यूट वही होता है। अगर मैं बोल रहा हूं H two S O four solution है, मतलब सॉल्यूट H two S O four है इसमें, ओके, तो सॉल्वेंट ना दिया हो तो पानी मान लेते हैं अपन, ठीक है सर, आ गया समझ में। Ten percent by weight H two S O four solution, तो इसका मतलब टेन परसेंट, पर माने प्रति, सेंट माने सौ, टेन परसेंट, दस प्रति सौ, मतलब प्रति सौ ग्राम सॉल्यूशन में दस ग्राम सॉल्यूट है, दस ग्राम H two S O four है सौ ग्राम सॉल्यूशन में, तो मतलब पानी नब्बे ग्राम रहा होगा सॉल्वेंट। ओके, आ गया मतलब समझ में सर, हाँ बहुत बढ़िया। अब ऐसी मैं आपको बोलूं Ten percent weight by volume HCl solution है। अब मैंने ऐसे बोल दिया, अब मतलब बोलो, आप लोग मतलब बोलो बेटा, ten percent weight by volume, ten percent, दस प्रति सौ, प्रति सौ एम एल सॉल्यूशन में दस ग्राम एचसीएल है, प्रति सौ एम एल सॉल्यूशन में दस ग्राम एचसीएल है, ये इसका मतलब हो गया। आ गया इनका मतलब समझ में। ये शुरुआती तीनों टर्म फर्जी होती हैं, बस इनका मतलब समझ में आना चाहिए। ठीक है सर, बहुत आसान है सर, आ गया समझ में। उसके बाद बेटा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो टर्म होती है वो होती है मेरे बेटा मोलैरिटी। मोलैरिटी से बहुत बेटा पूछता है। मोलैरिटी बेटा कुछ नहीं है, किसी भी सॉल्यूशन के एक लीटर में, मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में सॉल्यूट के कितने मोल हैं, इसको निकालने का बड़ा आसान तरीका है। मोल्स ऑफ सॉल्यूट, नीचे में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लीटर। अगर मान ले आपका, अगर volume solution litre, volume litre में ना दिया हो, सॉल्यूशन का वॉल्यूम एमएल में दिया हो, मिलीलीटर में, तो बड़ा आसान है। ऊपर में लिखेंगे सॉल्यूट के मोल, वो तो रहेगा ही, नीचे में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, मान लो लीटर में नहीं दिया मिलीलीटर में है, तो इसको लीटर में कन्वर्ट करने के लिए हजार से डिवाइड करेंगे, वो हजार पलटी मार के ऊपर आ गया। ओके, तो लो मोलैरिटी कई जगह बेटा ऐसे भी दिया होता है, है ना, तो इसमें घबराना नहीं है। ठीक है सर, तो मोलैरिटी का मतलब बता मैं, तो मोलैरिटी रिप्रेजेंट करता है एक लीटर सॉल्यूशन में सॉल्यूट के कितने मोल हैं, और मोल तो निकालने आते हैं, given weight by molecular weight. Okay, मैंने बोला टू मोलर एचसीएल सॉल्यूशन है, कैपिटल एम से दिखाते हैं इसको, जल्दी बोल, मतलब मोलैरिटी दो है जी इसकी। मोलैरिटी दो का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ two molar, two mole per litre, मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में दो मोल सॉल्यूट है। तो यहाँ सॉल्यूट कौन है? एचसीएल, क्योंकि जो सॉल्यूशन का नाम होता है वही सॉल्यूट होता है। ओके सर, मोलैरिटी का मतलब समझ में आ गया। फिर मेरे बेटा, बट ये टेम्परेचर, एक चीज ध्यान रखना, जिस कंसंट्रेशन टर्म में वॉल्यूम आ जाए वो टेम्परेचर पे निर्भर करती है। मतलब सेम सॉल्यूशन का वो कंसंट्रेशन टर्म अलग-अलग टेम्परेचर पे अलग-अलग आएगी मेरे बेटा, जिसमें भी वॉल्यूम आ जाए, क्योंकि टेम्परेचर चेंज करने से ना वॉल्यूम चेंज हो जाता है सेम सॉल्यूशन का। ओके सर जी, तो फिर एक नई कंसंट्रेशन टर्म आती है जो डिपेंड नहीं करती मेरे बेटा टेम्परेचर पर, और वो होती है मेरे बेटा आपका मोलैलिटी। मोलैलिटी दिखाता है एक किलोग्राम सॉल्वेंट में, सॉल्यूशन में नहीं, मोलैलिटी दिखाता है एक किलोग्राम सॉल्वेंट में सॉल्यूट के कितने मोल हैं। इसको छोटे एम से दिखाते हैं, छोटा एम। ओके सर, इसको छोटे एम से दिखाते हैं। अब मैंने बोला कोई सॉल्यूशन वन मोलल मोलैलिटी, ये है मोलैरिटी, ये molality, one molal HNO3 solution है, इसका मतलब बोलो, मतलब आने चाहिए समझ में। वन मोलल मतलब मोलैलिटी वन है, तो इसका मतलब वन किलोग्राम सॉल्वेंट में, सॉल्यूशन नहीं, वन किलोग्राम सॉल्वेंट में वन मोल HNO3 है, वन मोल सॉल्यूट है। ठीक है सर, आ गया समझ में। फिर एक आता है मेरे बेटा मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन। तो अगर मोल फ्रैक्शन मान लो दो कंपोनेंट है ए और बी, ए का मोल फ्रैक्शन निकालना है तो बेटा ए के मोल बाय सॉल्यूशन में टोटल मोल, टोटल मोल तो क्या होंगे, ए के मोल प्लस बी के मोल, ये हो गया mole fraction of A. Mole fraction of B निकालना है, मान लेना दो सब्सटेंस का, एक सॉल्यूट है एक सॉल्वेंट है, तो अगर ए का मोल फ्रैक्शन निकालना है तो ए के मोल बाय टोटल मोल, अगर बी का मोल फ्रैक्शन निकालना है तो बी के मोल बाय टोटल मोल, फिर N B by N A plus N B हो जाएगा। ओके सर जी, क्लियर हो गया सर जी। अब पीपीएम क्या दिखाता है, अगली कंसंट्रेशन टर्म, इसमें तुम नॉर्मेलिटी मत करना, नॉर्मेलिटी रिडॉक्स में आता है, ठीक है ना। हाँ, अगला जो टॉपिक है रिडॉक्स जो आएगा, रिडॉक्स में होती है नॉर्मेलिटी, यहाँ पे क्योंकि नॉर्मेलिटी नहीं सीख सकते अपन। ओके, अब सर पीपीएम क्या होता है, अब सुन पीपीएम क्या दिखाता है। पीपीएम दिखाता है, सुन ले ध्यान से, इसकी ये डेफिनेशन बच्चों को समझ में नहीं आती, मैं मतलब समझा देता हूं। पीपीएम ये रिप्रेजेंट करता है कि 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट है, दैट्स इट। पीपीएम ये रिप्रेजेंट करता है 10 लाख ग्राम, 10 लाख होता है 10 की पावर 6, हाँ जी 10 की पावर 6 इज 10 लाख, 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट है ये दिखाता है पीपीएम। चलो चिल-, चिल्ला के बोलो, चिल्ला के बोलो, पीपीएम क्या दिखाता है। मैंने बोला 100 पीपीएम कैल्शियम कार्बोनेट सॉल्यूशन है, मतलब बोलो इसका 100 पीपीएम कैल्शियम कार्बोनेट सॉल्यूशन है, इसका मतलब बोलो भाई 100 पीपीएम है, 100 पार्ट्स पर मिलियन, मतलब 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है। ओके, ये मतलब हुआ, पीपीएम का मतलब ही है 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट है। अगर मैंने 100 पीपीएम कैल्शियम कार्बोनेट सॉल्यूशन बोला तो मतलब 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में 100 ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट है। ओके, कैसे निकालते हैं, बड़ा आसान है, ऊपर में सॉल्यूट का वेट, नीचे में सॉल्यूशन का वेट, इंटू 10 की पावर 6 कर दो, तो ये दिखा देता है कि 10 लाख ग्राम सॉल्यूशन में कितने ग्राम सॉल्यूट है। ठीक है सर, पता लग गई सर कंसंट्रेशन टर्म। अब क्वेश्चन कैसे आते हैं, क्वेश्चन के थ्रू समझाओ ना सर। तो चलो मैं आपको क्वेश्चन के थ्रू समझाता हूं, बहुत ध्यान से देखना।
सबसे इंपॉर्टेंट बेटा इसमें क्वेश्चन आते हैं इंटर कन्वर्जन के, हैं, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन कराता हूं क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन बेटा बच्चा NEET में फंसता है। अब तुमने किताबों में देखा होगा बड़े लंबे लंबे फॉर्मूले दिए होते हैं, हाँ सर खूब याद किए हैं, वो भूल जाते हैं सर, थोड़ी देर में ही भूल जाते हैं सर। अब नहीं भूलोगे मेरे बेटा, अब बहुत ध्यान से देखना कैसे करना है, ठीक है। रटने की जरूरत ही नहीं, कोई फॉर्मूला याद ही नहीं करेंगे अपन, कंसेप्ट से करेंगे। सुनो, कह रहा है molality of 0.8 molar, capital M है, ये मोलैरिटी है, H two S O four की मोलैरिटी दे रखी है, इसकी मोलैलिटी पूछ रहा है और इस सॉल्यूशन की डेंसिटी दी हुई है, कह रहा है कितनी होगी, फिल इन द ब्लैंक, चार ऑप्शन दे देगा। कैसे करना है, भाड़ में गया फॉर्मूला, बेसिक से करना है बेटा चिपक के। जो दिया हुआ है उसका मतलब लिखो। 0.8 मोलर, मोलैरिटी का मतलब पता है, एक लीटर सॉल्यूशन में कितने मोल सॉल्यूट है, 0.8 मोलर है, तो इसका मतलब लिख ले। इसका मतलब 0.8 mole H two S O four is present in 1 litre solution. 1 litre को लिख सकता हूं 1000 मिलीलीटर। ओके सर, तो जो कंसंट्रेशन टर्म दी हुई है उसका मतलब लिखा। मोलैरिटी 0.8 का मतलब है 0.8 mole H two S O four is present in 1 litre solution, मतलब 1000 मिलीलीटर सॉल्यूशन, ठीक है। जो निकालना है उसका फॉर्मूला लिख, निकालना है मोलैलिटी। मोलैलिटी होता है number of moles of solute, ठीक है, दिया हुआ है, बिल्कुल सर दिया हुआ है number of moles of solute. नीचे में मोलैलिटी में चाहिए होता है वेट ऑफ सॉल्वेंट, हाँ किलोग्राम में, ओके, बट अगर ग्राम में है तो किलोग्राम के लिए 1000 से डिवाइड करेंगे, 1000 पलटी मार के ऊपर, बस जो दिया है उसका मतलब लिखो, जो निकालना है उसका फॉर्मूला लिख के यहां से सब्सटीट्यूट कर दो। मोल तो पता था एच टू सॉल्यूट के पॉइंट एट है, वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए मोलैलिटी के लिए, मुझे नहीं पता, मुझे तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पता है कि पॉइंट एट मोल हजार एम एल सॉल्यूशन में, मुझे तो वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए, तो कैसे निकालेंगे? तो घबरा मत, सॉल्यूशन का वॉल्यूम पता है, सॉल्यूशन की डेंसिटी पता है, तो मेरे बेटा सॉल्यूशन का वेट निकाल ले। डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, डेंसिटी होता है वेट बाय वॉल्यूम, हाँ, तो वेट ऑफ सॉल्यूशन आ गया, density of solution into volume of solution. Density of solution is 1.06 gram per ml, cubic centimetre ml को ही बोलते हैं। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एमएल में 1000 एमएल है, तो ले सॉल्यूशन का वेट आ गया ग्राम में 1060 ग्राम। ये सॉल्यूशन का वेट है क्योंकि डेंसिटी सॉल्यूशन की थी, वॉल्यूम सॉल्यूशन का है, तो वेट भी सॉल्यूशन का आया। बट तेरे को वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए या अब कैसे करेंगे? अब आजा आजा आजा, तो लो जी, सॉल्यूशन दो चीज से मिलके बना है, किससे? सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट से। तो वेट ऑफ सॉल्यूशन होगा weight of solute plus weight of solvent. हाँ, वेट ऑफ सॉल्यूशन निकाल चुके हैं 1060, वेट ऑफ सॉल्यूट निकाल लेंगे। एक मोल H two S O four होता है 98 ग्राम। क्यों सर? अजी किसी के भी मॉलिक्यूलर वेट को ग्राम में लिख दो, वो एक मोल का वजन है। ओके बिल्कुल, एच टू एस ओ फोर का मॉलिक्यूलर वेट निकाल के देख ले, दो हाइड्रोजन दो, एक सल्फर बत्तीस, चार ऑक्सीजन सोलह चौके चौसठ, अट्ठानवे। एक मोल का वजन अट्ठानवे ग्राम, तो पॉइंट एट मोल का वजन अट्ठानवे इंटू पॉइंट एट ग्राम कर लो, अठू अठू चौसठ, छह आठ तीन बहत्तर और छह अठहत्तर। लो जी लो, point eight mole H two S O four था तो सॉल्यूट का वजन आ गया, एक मोल का वजन अट्ठानवे gram, point eight mole H two S O four का वजन अठहत्तर पॉइंट चार ग्राम। लो जी सॉल्वेंट का वजन आ गया। अब सॉल्व कर लो, है ना, कितना आसान है। अब कोई फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं, बिल्कुल लॉजिकली किया है हमने मेरे बेटा। बिल्कुल सर बिल्कुल। अब चलो पहले 80 घाट लेते हैं, फिर उतने बढ़ा देंगे 1.6, ठीक है ना। अगर 80 घाटा, अगर 80 घाटते तो ये आता 980 आता, ठीक है ना। फिर उसमें हम बढ़ा देंगे 1 पॉइंट कितना, 1.6 बढ़ा देंगे अपन लोग, है ना। हाँ तो इक्यासी पॉइंट छः, ओ नौ सौ इक्यासी पॉइंट छः, नौ सौ इक्यासी पॉइंट छः सॉल्वेंट का वजन आ गया। लो जी हो गया अब तो सॉल्व, नौ सौ इक्यासी पॉइंट छः। लो सॉल्व कर लो, आठ सौ बाय नौ सौ इक्यासी पॉइंट छह इज द मोलैलिटी। आया समझ में, रटने की जरूरत नहीं, कितना आसान था। जो दिया है उसका मतलब लिखा, जो निकालना है उसका फॉर्मूला लिख के यहाँ से सब्स्टिट्यूट करी चीजें। मुझे वेट ऑफ सॉल्वेंट चाहिए था, मुझे तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पता है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन से पहले वेट ऑफ सॉल्यूशन निकाला, फिर वेट ऑफ सॉल्यूशन होता है weight of solute plus weight of solvent, solute का वजन निकाला पॉइंट एट मोल का, माइनस कर दिया सॉल्यूशन के वजन से, वेट ऑफ सॉल्वेंट आ गया, सॉल्व करके आंसर आ गया। और सच्ची बोलो, झूठ ना बोलो मेरे शेरों और शेरनियों, आ गया समझ में, शाबाश मेरे बच्चों। अगला क्वेश्चन करते हैं, ध्यान से देखना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत बहुत ध्यान से देखेंगे अपन। हाँ चलो ये जल्दी से बता दो, ये तो बहुत ही टुच्चा क्वेश्चन है, कर सकते हो, बट आया हुआ है ये क्वेश्चन भी। <laughs> देखो क्या है, if a substance A dissolves in a solution of mixture of B, ओ तीन सबस्टांस का मिक्सचर है, ए बी एंड सी का, ठीक है, with their respective number of moles, A के मोल है एन ए, बी के मोल है एन बी, सी के मोल है N C. Mole fraction of C पूछा है, मोल फ्रैक्शन कैसे निकालेंगे सी का? जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना हो सॉल्यूशन में उसके mole by total mole. Total mole क्या होंगे? बी ए के मोल प्लस बी के मोल प्लस सी के मोल। लो जी ये है सी का मोल फ्रैक्शन। <laughs> अगर बी का निकालना होता तो बी के मोल बाय टोटल मोल। अरे वाह सर जी, ये तो बहुत ही टुच्चा है sir, C must be the right answer, है ना, ये तो सबको आता होगा।
चलो अब अच्छा क्वेश्चन करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अब थोड़ा सा दिमाग खुलेगा क्योंकि अब बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन है ये, इसको देखो बेटा, पढ़ो, और जो कर सकता है ना मुझे पॉज करके अभी के अभी इसको सॉल्व करने का प्रयास करो। ये कह रहा है the mass of sodium acetate required to prepare 250 ml of 0.35 molar aqueous solution is. तो घबराना मत, अब मैं एक चीज बताता हूं, सुनो। किसी भी सॉल्यूशन की मोलैरिटी क्या होती है, जल्दी बोलो। Number of moles of solute, हाँ sir, by volume of solution in litre, हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हो सर, यही तो है molarity, number of moles of solute by volume of solution in litre. तो अगर किसी सॉल्यूशन की मोलैरिटी पता है और उसका वॉल्यूम पता है लीटर में, तो सॉल्यूट के मोल कैसे निकाल लोगे बेटा? तो आज के बाद ध्यान रखना, किसी भी सॉल्यूशन की मोलैरिटी पता है और उसका वॉल्यूम पता है तो उसमें सॉल्यूट के मोल आपको पता लग जाएँगे। हाँ सर हाँ, M into V, M is the molar, अरे M into V, M is the molarity of the solution, V is the volume of solution in litre, तो सॉल्यूट के मोल पता लग जाते हैं। तो आज के बाद किसी भी सॉल्यूशन की मोलैरिटी दी हो और उसका वॉल्यूम दिया हो तो आप बता सकते हो कितने सॉल्यूट है उसके अंदर, ठीक है जी। अब ये कह रहा है the mass of sodium acetate required to prepare 250 M L of 0.35 molar solution. तो लो जी पता लग गया सोडियम एसीटेट के कितने मोल चाहिए। अरे मोलैरिटी दे रखी है इसके सॉल्यूशन की और वॉल्यूम दे रखा है, तो ले M into V, but volume should be in litre, तो ले एसीटेट के इतने मोल चाहिए सोडियम एसीटेट के, मोलैरिटी है 0.35, 250 एम एल है सॉल्यूशन का वॉल्यूम, बट लीटर में होना चाहिए तो 1000 से डिवाइड करेंगे, हाँ तो 0.25 हो गया, 0.35 इंटू 0.25, बहुत बढ़िया सर। तो इतने मोल चाहिए, अब इसका वजन निकालना है मेरे बेटा, इतने मोल हैं सोडियम एसीटेट के, इतने मोल चाहिए होंगे अपन को इतना बनाने के लिए। ओके सर, बट इसके मोल नहीं पूछ रहा, इसका वजन पूछ रहा है, तो घबरा मत। एक मोल का वजन सोडियम एसीटेट का 82 ग्राम, हाँ सर एक मोल का वजन 82 ग्राम, तो इतने मोल का वजन कितना, यूनिटरी मेथड से निकाल लेंगे। अरे हाँ सर बहुत ही आसान है सर ये तो, हाँ तो ये कितना हो गया, 0.35 बाय 4 है ये, हाँ जी सर जी बिल्कुल सर, ठीक है ना। हाँ तो इसको कर लो सॉल्व, पॉइंट लगाया थ्री पॉइंट नहीं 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 जीरो, ओके 35, ये हो गया नौ चौक छत्तीस, है ना। हाँ तो लगभग लगभग पॉइंट जीरो नाइन मान ले, ठीक है, लगभग लगभग तो पॉइंट जीरो नाइन मोल है। एक मोल का वजन हमें पता है 82 ग्राम है लगभग लगभग, तो पॉइंट जीरो नाइन मोल का वजन कितना होएगा, पॉइंट जीरो नाइन है कि पॉइंट नाइन है? <laughs> हाँ हाँ ओके, हम्म, पॉइंट लगाया, अच्छा अच्छा अच्छा, पॉइंट लगाया, पॉइंट जीरो नाइन ही आ गया। तो इतने मोल का वजन कितना होगा, तो ये डिवाइड बाय ये इंटू में ये, हाँ लगभग लगभग नौ दूनी अठारह, हासिल गई एक, आठ तीन बहत्तर और एक तिहत्तर, दो डेसिमल, लो जी लो, 7.38 ग्राम के आसपास चाहिए। और झूठ ना बोलो, समझ में आया? ऐसा क्वेश्चन आ सकता है मेरे बेटा। आज के बाद किसी भी सॉल्यूशन की मोलैरिटी दी हो, उसका वॉल्यूम दिया हो, तो उसमें सॉल्यूट के मोल पता होते हैं, ठीक है sir, but volume of solution litre में होना चाहिए, ठीक है सर। तो सर इतने मोल है, ये लगभग लगभग पॉइंट जीरो नाइन आ गया, लगभग लगभग, ठीक है सर, बिल्कुल। तो पॉइंट जीरो नाइन मोल है, इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए पॉइंट जीरो नाइन मोल चाहिए सोडियम एसीटेट, बट इसने वजन पूछा है, एक मोल सोडियम एसीटेट का वजन इतने ग्राम, बयासी ग्राम, तो, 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 तो पॉइंट जीरो नाइन मोल चाहिए, पॉइंट जीरो नाइन का वजन इतने ग्राम, तो इतने ग्राम चाहिए होगा। आ गया समझ में? शाबाश मेरे बेटा, शाबाश। अब चलो इसको जो बच्चा करेगा मेरा दमदार बच्चा कहलाएगा। कम ऑन कम ऑन, करो इस क्वेश्चन को, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। A solution of H2SO4 is 31.4% H2SO4 by mass and has a density of 1.25 gram per ml. Percentage by mass दिया हुआ है, percentage weight by weight percentage दे रखा है बेटा। ओके, मोलैरिटी पूछ रहा है, अजीब बड़ा आसान है, नियरेस्ट इंटीजर में पूछ रहा है। मैंने क्या बताया, जो कंसंट्रेशन टर्म दी हुई है उसका मतलब लिखो, ठीक है सर। 31.4% तो इसका मतलब परसेंटेज बाय मास है, 31.4%, 31.4 प्रति सौ, प्रति सौ ग्राम सॉल्यूशन में 31.4 ग्राम H two S O four है। ओके सर, तो उसका मतलब लिख लिया, 31.4 gram H two S O four is present in 100 gram solution, ठीक है सर। निकालना क्या है, मोलैरिटी निकालनी है, तो जो निकालना है उसका फॉर्मूला लिखो, और वो होता है number of moles of solute by volume of solution in litre. Okay sir, अगर मिलीलीटर में हो तो लीटर के लिए 1000 से डिवाइड करेंगे, पलटी मार के 1000 ऊपर। अब सब्स्टिट्यूट करो, सॉल्यूट का वेट पता है बट मुझे मोल चाहिए, मोल चाहिए, वेट दे रखा है तो बेटा वेट से तो मोल निकाल लेंगे। Given weight by molecular weight, लो जी एच टू एस ओ फोर का मॉलिक्यूलर वेट 98 होता है, दिया भी हुआ है, ठीक है सर। मोल आ गए सर, बहुत बढ़िया sir. Given weight of solute by molecular weight of solute. अब नीचे में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन चाहिए मेरे को, हाँ मुझे तो वेट ऑफ सॉल्यूशन पता है, तो डेंसिटी से निकल जाएगा। कैसे? Density of solution, weight of solution by volume of solution, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हो गया weight of solution by density of solution. Density of solution दे रखा है, ओहो, ग्राम पर एमएल में, तो वेट ग्राम में है तो वॉल्यूम एमएल में आ जाएगा। बहुत बढ़िया, Hundred by by one point two five M L, one point two five ऊपर आ गया पलटी मार के, बहुत बढ़िया। एम एल में था तो लीटर के लिए हजार है ही। अरे वाह सर जी वाह, ये तो आप सॉल्व कर लो बस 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 बस, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया। हाँ तो ये हो गया तीन सौ चौदह बाय अट्ठानवे इंटू वन पॉइंट टू फाइव। अब इसको अपन सॉल्व कर लेंगे मेरे बेटा। देखो कितना आसान है इंटर कन्वर्जन करना। जो कंसंट्रेशन टर्म दी हुई है उसका मतलब लिखो, जो निकालना है उसका फॉर्मूला लिख के उसी डाटा को बस सब्सटीट्यूट करते जाओ। जो नहीं दिया हुआ डायरेक्ट उसको कन्वर्ट करो। जैसे यहाँ सॉल्यूट का वेट दिया था, मुझे मोल चाहिए तो given weight by molecular weight. Solution का वॉल्यूम चाहिए बट वेट दिया हुआ है तो डेंसिटी से वॉल्यूम निकाल लिया। बस कितना आसान, कुछ नहीं रटना, कुछ है ही नहीं जी रटने का। अरे वाह सर जी, और करा दो सर, मजा आ रहा है सर, अब तो मतलब, मतलब मजा आ रहा है सर, बहुत तगड़ा मजा आ रहा है। कम ऑन, अब इसको करके दिखाओ मेरे बेटा। ये क्वेश्चन है आपके सामने, अब इसको अपन करते हैं। ये कह रहा है eight gram of NaOH is dissolved in eighteen gram of water. ठीक है भाई साहब, okay. Mole fraction of NaOH in solution and molality, दोनों बताना है, मोल फ्रैक्शन भी बताना है NaOH का और मोलैलिटी भी। चलो पहले मोल फ्रैक्शन निकाल लेते हैं NaOH का। कैसे निकालेंगे? NaOH के mole by total mole. Total mole क्या होंगे? NaOH के मोल प्लस पानी के मोल, क्योंकि दो ही चीजें बेटा सॉल्यूशन में दिया हुआ है। ओके, मुझे मोल चाहिए बट मुझे मोल नहीं दे रखा, मुझे तो वेट दे रखा है NaOH का। मुझे पानी के भी मोल चाहिए बट वेट दे रखा है, तो मोल निकाल लो ना। NaOH के mole given weight by molecular weight, इसका मॉलिक्यूलर वेट 40 होता है, निकाल ले, सोडियम 23, ऑक्सीजन 16, उनतालीस और एक 40, ओहो वन बाय फाइव मोल मतलब पॉइंट टू मोल। ठीक है, ऐसे ही पानी के मोल निकाल, given weight by molecular weight पानी का 18, तो एक मोल। लो जी लो, हो गया, हो गया। वेट दिए थे, मोल निकाल लिए। NaOH के mole by total mole, NaOH के मोल प्लस पानी के मोल, point two by one point two मतलब टू बाय बारह मतलब one by six, one by six point लगाया दस, छः कम छः चालीस, छः छः छत्तीस, फिर चालीस, पॉइंट वन सिक्स सिक्स मतलब पॉइंट वन सिक्स सेवन। आंसर या तो बी होगा या डी होगा। अब देख लेते हैं इसकी मोलैलिटी क्या है। इसी की मोलैलिटी भी पूछ रहा है, अजीब बोलो निकाल दो ना molality. Number of moles of solute, पानी तो हमेशा सॉल्वेंट होता है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट। सॉल्यूट मतलब NaOH है, NaOH के मोल सॉल्यूशन में point two mole by weight of solvent, solvent का वजन तो दिया हुआ है 18 ग्राम, बट ये किलोग्राम में होना चाहिए, उसके लिए 1000 से डिवाइड करेंगे पलटी मार के ऊपर। अरे वाह सर जी वाह, ये तो बहुत आसान है सर। हाँ नौ सौ बाय नौ, हंड्रेड बाय नौ आ गई इसकी मोलैलिटी। नौ एक कम नौ, हाँ हाँ, ग्यारह पॉइंट समथिंग, ग्यारह पॉइंट समथिंग। तो लो जी, right answer must be D. आ गया समझ में? और झूठ ना बोलो, सबका हो भी गया होगा। ऐसे क्वेश्चन पूछेगा NEET, बिल्कुल NEET के रेलिवेंट क्वेश्चन करा रहा हूं मेरे बेटा। और मैं बता रहा हूं, तुम NEET 2024 के पेपर में जब बैठोगे ना, तो आप देख लेना, अगर कोई जो भी क्वेश्चन आएंगे दो तीन Mole Concept से आते ही आते हैं दो तीन क्वेश्चन, आप देखोगे जो सर ने डिस्कस किया जिस प्रकार के कंसेप्ट, उन्हीं पे आधारित क्वेश्चन आ गया। कंसेप्ट यही सब रहेंगे, क्वेश्चन डाटा चेंज हो सकता है, सारे कंसेप्ट मेरे बेटा यही होंगे, ठीक है ना। तो बहुत फायदा है बेटा इस सेशन का, ये uthaan सीरीज बहुत सोच समझ के लाई गई है, ठीक है ना। इससे ना प्रैक्टिस, कॉन्फिडेंस, न्यूमेरिकल कितनी आसानी से हम अप्रोच कर सकते हैं, वो अप्रोच को डेवलप करना पर्पज है, ठीक है ना। हाँ, तो अच्छे से करो, सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, है ना। टीचर के कराने के अगर पॉज कर करके करो अपने से पहले, फिर टीचर का देखो अगर ना हो तो, that is the best way. Question आए पॉज करो, अपने से सॉल्व करो, ना हो फिर टीचर के देखो टीचर ने कैसे किया। ओके, बहुत बढ़िया सर जी। हम्म, ओके, अब ये वाला क्वेश्चन है मेरे बेटा, इसको बता देना। हम्म, ये वाला क्वेश्चन मेरे बच्चे बताएंगे। What is the molarity of sodium hydroxide solution if 25 ml of this solution contains, बहुत ही आसान है, करो, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है मेरे बेटा, हाँ ऐसे ही आते हैं। मोलैरिटी पूछ रहा है NaOH solution की, तो बेटा मोलैरिटी क्या होती है? Number of moles of solute by volume of solution in litre. अगर मिलीलीटर में है तो लीटर के लिए हजार से डिवाइड करेंगे। ओके, अब सॉल्यूट का मोल चाहिए बट उसका वजन दिया है वो भी मिलीग्राम में, तो मोल कैसे निकालेंगे? गिवन वेट, बट मैंने बताया है weight should be in gram, तो मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट किया। मिली माने टेन की पावर माइनस थ्री, वन मिलीग्राम मतलब वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम। जब नंबर ऑफ मोल निकालते हो ना given weight by molecular weight से, तो given weight should be in gram, हाँ, और मॉलिक्यूलर वेट तो चालीस है ही। लो जी, वन मिलीग्राम में इतने मोल, बहुत बढ़िया। वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री बाय फोर्टी। नीचे में चाहिए वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ओहो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन चाहिए, पच्चीस एम एल दे रखा है, पच्चीस क्यूबिक सेंटीमीटर मतलब पच्चीस एम एल, एम एल है तो लीटर के लिए हजार लगेगा ही लगेगा। बहुत ही आसान था, पच्चीस चौके सौ चालीस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, चालीस से चालीस गया, मोलैरिटी टेन की पावर माइनस थ्री है। वाह, बहुत ही आसान क्वेश्चन मेरे बेटा, गलती कर गए थे कुछ, गलती करी थी, क्या गलती करी समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, कोई बहुत मुश्किल क्वेश्चन कभी नहीं पूछता NEET मेरे बेटा, बस हाँ सारी चीजें पता होनी चाहिए अपन को, ठीक है सर, बहुत बढ़िया सर जी, दिल खुश कर दीता सर जी। अब अब मेरे बेटा एक कंसेप्ट आता है इसमें वेपर डेंसिटी का। वेपर डेंसिटी के कभी-कभी पूछ लेता है, तो चलो उसको भी अपन लोग देख लेते हैं, ठीक है ना। अब वेपर डेंसिटी बेटा गैसेस के लिए निकलती है, नाम से ही पता लग रहा है वेपर, वेपर माने गैस। किसी भी सबस्टांस की अगर, किसी भी गैस की अगर वेपर डेंसिटी दी है ना, तो उसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हैं, उसकी वेपर डेंसिटी का डबल कर दो, बस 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 इतना अगर पता है ना तो वेपर डेंसिटी का कोई भी क्वेश्चन कर लेगा। हैं कैसे करते हैं सर? तो चल मैं बता देता हूँ। करना चाहोगे इसको? मुझे पॉज करके करो ना, करो ना मेरे बेटा। चलो ठीक है सर, देख लेते हैं। तो बेटा आज के बाद ध्यान रखना, किसी भी गैस की अगर वेपर डेंसिटी दी है तो उसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हैं, उसका मॉलिक्यूलर वेट दिया है तो वेपर डेंसिटी निकाल सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बताओ सर, अरे बड़ा आसान है। कह रहा है ratio of vapour density of two gases, ठीक है, vapour density of gas A and vapour density of gas B का रेशियो दिया हुआ है वन इज टू टू, ठीक है भाई। Then calculate molecular mass of gas B if molecular mass of gas A is 20, okay. तो vapour density of A, vapour density को लिख सकता हूं मॉलिक्यूलर वेट बाय 2, तो वेपर डेंसिटी ऑफ ए को लिख सकता हूं molecular weight of gas A by 2, तो वेपर डेंसिटी ऑफ ए हो गया बाय। ऐसे ही वेपर डेंसिटी ऑफ बी को लिख सकता हूं molecular weight of gas B by 2। हाँ बहुत बढ़िया भाई, किसी भी गैस की अगर वेपर डेंसिटी पता है तो मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हैं, मॉलिक्यूलर वेट पता है तो वेपर डेंसिटी निकाल सकते हैं। बहुत बढ़िया। तो वेपर डेंसिटी ऑफ ए हो जाएगा molecular weight of A by 2, vapour density of B हो जाएगा molecular weight of B by 2, ये तो वन बाय टू है। वाह सर वाह, 2 से 2 कट गया। ओ molecular mass of A by molecular mass of B is equal to one by two हो गया। Molecular mass of gas A दे रखा है 20, तो बी का पूछ रहा है, बी का निकल जाएगा जी, लो जी बी का आ गया 40। टो टो टो, वाह सर जी वाह, अरे झूठ ना बोलो मेरे शेरो, समझ में आ गया कितना आसान है, है कि नहीं? बहुत बढ़िया सर जी, वेपर डेंसिटी का भी कर लेंगे कोई क्वेश्चन आएगा तो। अब मैं कराने जा रहा हूं अपने बच्चों को बहुत ही जबरदस्त चीज जिसमें मेरे बच्चे गलतियां करते हैं। अब नहीं करोगे बेटा, क्योंकि अब मैं कराने जा रहा हूं रिएक्शन वाले जो क्वेश्चन, लिमिटिंग रिएजेंट, स्टोइशियोमेट्री, बहुत इसमें बेटा दिक्कत होती थी ना, अब नहीं होएगी। बस मेरे साथ साथ क्वेश्चन करना, आपको मजा सा आ जाएगा। तो बेटा जी अब शुरू करते हैं अपन लोग बहुत ही मजेदार वाला टॉपिक स्टोइशियोमेट्री। ठीक है सर, क्या होती है स्टोइशियोमेट्री सर बता दो। अब ध्यान रखना, स्टोइशियोमेट्री में आपसे ये केमिकल रिएक्शंस पे आधारित क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, तो कैसे करेंगे सर? तो बस एक चीज याद रखना, सुनो सुनो सुनो, हर जगह से दिमाग हटा लो, पूरा फोकस मेरे ऊपर लेके आ जाओ। ठीक है, जीवन भर बेटा याद रखना, आप सुन लो ध्यान से।
दुनिया में कोई भी रिएक्शन होता है ना, वो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन के अकॉर्डिंग होता है। दुनिया में कोई भी रिएक्शन होता है ना, वो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन के अकॉर्डिंग होता है। मतलब जैसे जैसे बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन बोलती है, रिएक्शन बिल्कुल वैसे ही होता है। तो अब कैसे इस पे क्वेश्चन आते हैं और देखना है। जब भी बेटा कोई रिएक्शन वाला क्वेश्चन आए तो सबसे पहला काम आपको बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी होती है। बैलेंस इक्वेशन का मतलब एटम रिएक्टेंट में जितने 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 जिस संख्या में है उतने ही एटम प्रोडक्ट साइड में भी आपको रखने हैं, ठीक है ना। तो चलो अब हम लोग देख लेते हैं लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है, वो भी मैं बताऊंगा क्वेश्चन के थ्रू, अच्छे से सारा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अपन लोग, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं बिल्कुल टुच्चे से क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं, ठीक है। फिर आपको धीरे धीरे फिर लेवल बढ़ेगा बेटा, फिर मजा आना शुरू हो जाएगा। सारे क्वेश्चन में लिमिटिंग रिएजेंट की छुट्टी कर दोगे तुम लोग। और ध्यान रखना मेरे बेटा, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही ज्यादा बेटा परफेक्शन आती है। जो ब्रेन है ना, ब्रेन, ये जितने ज्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते हो ना, इसमें गायरी और सलकाए होते हैं, उससे इंटेलिजेंस दिखती है बेटा किसी व्यक्ति की। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस होगी ना, उतने ज्यादा गायरी और सलकाए बढ़ जाते हैं आपके दिमाग में। ऐसी थोड़ी कहा गया है practice makes a man perfect, not only man, women as well. <laughs> देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर केवल मैन को, नहीं नहीं, मैन बोलने का मतलब ह्यूमन परफेक्ट, ठीक है। Practice makes a human perfect, ठीक है। तो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा बेटा चैंपियन बन जाओगे। इस दुनिया में ध्यान रखना, कोई बेटा पैदाइश से जीनियस नहीं होता, कोई पैदा नहीं होता जीनियस, जीनियस मेहनत से बना जाता है, ठीक है। तो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, अभी प्रैक्टिस का टाइम है, खूब लग जाओ बेटा, सवा महीना है, मोर देन सफिशिएंट होता है, जी जान से लग जाओ, सब कुछ छोड़ दो, पड़ोस में कौन है, किसको देखने जाना है, हाँ चक्षु व्यायाम करने जो तुम जाते हो, ये सब त्याग दो बेटा अगले सवा महीने के लिए। आई एम टेलिंग यू, जो भी जीवन में मेरे बेटा सपने देखे हैं सारे पूरे होंगे, बस प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो चलो अब यहां शुरू करते हैं प्रैक्टिस। अब ध्यान से देखना, calculate the mass of hydrogen obtained by complete decomposition of 3.4 gram ammonia. मतलब अमोनिया को तोड़ के ये हाइड्रोजन बना रहा है। क्वेश्चन को पढ़ते ही समझ में आ गया ये तो कोई रिएक्शन वाला क्वेश्चन है। अमोनिया को तोड़ के हाइड्रोजन बना रहा है, तो आंख बंद करके पहले रिएक्शन लिख लो, बैलेंस। अमोनिया को तोड़ते हैं तो क्या बनता है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। अब कई बच्चों को यह भी कंफ्यूजन होती है, सर आपने एन क्यों नहीं लिखा, N2 क्यों लिखा। मैंने बताया था नोबल गैस को छोड़ के कोई भी गैस आपकी एटम के रूप में नहीं, मॉलिक्यूल के रूप में रहती है। ओके सर जी, अब बैलेंस करते हैं। यहाँ दो नाइट्रोजन एटम, यहाँ एक ही है, आप आगे ही संख्या लगा के बैलेंस कर सकते हो, ठीक है। दो नाइट्रोजन एटम, दो नाइट्रोजन एटम।
हाइड्रोजन दो तिया छह, दो ही है, ले बैलेंस हो गया। हाँ सर हाँ, तो बैलेंस इक्वेशन जैसे बोलती है ना, रिएक्शन बिल्कुल वैसे ही होता है। तो यहाँ बैलेंस इक्वेशन क्या बोल रही है, अब कैसे पढ़ना है इसको, कि दो मोल अमोनिया जब भी टूटेगा तो तीन मोल हाइड्रोजन बनेगा ही बनेगा भाई, और एक मोल नाइट्रोजन बनेगा ही बनेगा। आगे कोई संख्या ना दी हो तो वन मानते हैं उसको। ठीक है सर, पढ़ना आ गया सर बैलेंस इक्वेशन को। तो दो मोल अमोनिया जब भी टूटेगा तो तीन मोल हाइड्रोजन देगा ही देगा, क्योंकि हाइड्रोजन और अमोनिया का पूछ रहा है। तो पढ़ लो, रिलेशन देख लो, दो मोल अमोनिया टूटेगा तो तीन मोल हाइड्रोजन देगा ही देगा। हाँ ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं सर जी, बहुत बढ़िया। ठीक है सर, अब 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 सर बट इसने तो पूछा है कि 3.4 ग्राम अमोनिया को तोड़ना है, तो बताओ कितना मास निकलेगा हाइड्रोजन का बनेगा। तो घबरा मत, मोल को वेट में कन्वर्ट कर ले। कैसे सर? किसी भी सबस्टांस के मॉलिक्यूलर वेट को ग्राम में लिखते हैं तो उसका एक मोल का वजन होता है। इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना है? चौदह और तीन सत्रह, तो एक मोल अमोनिया मतलब सत्रह ग्राम अमोनिया। ठीक है सर, एक मोल अमोनिया सत्रह ग्राम होता है। किसी भी सबस्टांस के मॉलिक्यूलर मास को ग्राम में लिखते हैं तो उसके एक मोल का वजन होता है। एक मोल अमोनिया सत्रह ग्राम, तो दो मोल अमोनिया चौंतीस ग्राम। तो दो मोल अमोनिया लिखूं या चौंतीस ग्राम अमोनिया, बात सेम है। अरे सत्रह दूनी चौंतीस, हाँ ठीक है सर, बिल्कुल बात सेम है। ऐसे ही इसका भी वजन निकालना है तो इसके भी मोल को वजन में कन्वर्ट कर, क्योंकि इसका वजन निकालना है। एक मोल H2, H2 का मॉलिक्यूलर वेट दो, तो एक मोल हाइड्रोजन दो ग्राम, तो तीन मोल हाइड्रोजन तीन इंटू दो छह ग्राम। हाँ सर हाँ, तो तीन मोल हाइड्रोजन लिखूं या छह ग्राम हाइड्रोजन, बात सेम है। तो चौंतीस ग्राम अमोनिया टूटकर हमेशा छह ग्राम हाइड्रोजन देगा ही देगा। क्यों? बैलेंस इक्वेशन ऐसा बोल रही है। ठीक है सर, चौंतीस ग्राम दे रहा है छह ग्राम, तो ये पूछ रहा है थ्री पॉइंट फोर ग्राम कितना देगा। यूनिटरी मेथड, पूरा स्टोइशियोमेट्री यूनिटरी से होता है, क्योंकि बैलेंस से अपन को पता लग जाता है इतना दे रहा है इतना, जब इतना दे रहा है इतना तो इतना देगा इतना, खत्म। तो चौंतीस ग्राम दे रहा है छह ग्राम, तो थ्री पॉइंट फोर ग्राम कितना देगा, तो ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये, ओके ओके, तो ये डेसिमल दस कट गया, छह बाय दस पॉइंट सिक्स ग्राम हाइड्रोजन मिलेगा। कर लोगे आज के बाद, बेसिक समझ में आ गया? हाँ सर ये तो बहुत ही आसान है सर, बेसिक तो हाँ कुछ मुश्किल थोड़ी होता है। चलो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसको जो बच्चा करेगा, हाँ अब इसमें एक चीज ध्यान से देखना, अब लिमिटिंग रिएजेंट का भी क्वेश्चन आता है। सर अब ये लिमिटिंग रिएजेंट क्या बीमारी है, तो सुनो, अगर रिएक्टेंट एक से ज्यादा होते हैं, जैसे इस क्वेश्चन में तो रिएक्टेंट एक ही था अमोनिया, बट अगर रिएक्टेंट एक से ज्यादा है, मान लो रिएक्शन ये है, तो यहाँ रिएक्टेंट नाइट्रोजन भी है और हाइड्रोजन भी, एक से ज्यादा है रिएक्टेंट, तो मेरे बेटा इनमें से ना दोनों डिसाइड नहीं करते प्रोडक्ट कितना बनेगा, कोई एक डिसाइड करता है और वो डिसाइड करता है जो पहले खत्म हो जाता है रिएक्शन में, ठीक है, और उसी को बोलते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। फिर से बोल रहा हूं मैं, सुन ले, मैंने क्या बोला कि जब भी आपका एक से ज्यादा रिएक्टेंट हो तो दोनों डिसाइड नहीं करते प्रोडक्ट कितना बनेगा, कोई एक डिसाइड करता है और वो डिसाइड करता है जो पहले खत्म हो जाता है रिएक्शन में, ठीक है सर, और उसी को बोलते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। अब सर हमें कैसे पता लगेगा कौन है लिमिटिंग, चल मैं सिखा देता हूं, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देख, रिएक्शन है ये, इसने यही पूछा है, इसमें identify dihydrogen as a limiting reagent in the following reaction mixture. कह रहा है इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन लूं जिसमें, जिसमें हाइड्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट हो। तो बिल्कुल नहीं घबराना, मैं पहचानना सिखा देता हूं, बिल्कुल बहुत ध्यान से देखना मेरे बेटा, ठीक है। हम्म, ठीक है सर, बैलेंस इक्वेशन है, बिल्कुल बैलेंस है सर, बैलेंस है, बैलेंस जरूर लिखनी है बेटा, ठीक है। अब ये कह रहा है किसमें हाइड्रोजन लिमिटिंग है, मतलब किसमें हाइड्रोजन पहले खत्म हो जाएगा, ठीक है सर, देख लेते हैं। अब सुनते जाना लिमिटिंग पहचानने का तरीका, ठीक है। अब सब लोग बहुत ध्यान से देखना, छप्पन ग्राम दिया है तो यहाँ नाइट्रोजन के कितने मोल हैं, मोल निकाल सकते हैं, मोल निकाल लो पहले, कितने मोल दिए हुए हैं, given weight by molecular weight, है ना, मॉलिक्यूलर वेट चौदह दूनी अट्ठाईस, इसके दो मोल हैं। ऐसे ही हाइड्रोजन के मोल निकालो, हाइड्रोजन दस ग्राम है, given weight by molecular weight, इसके पांच मोल हैं। अब मेरे बेटा इसके कितने मोल हैं, दो मोल, इसके पांच मोल, गिवन मोल इसके दो मोल, इसके पांच मोल। फिर क्या करो, इसकी स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो है उससे डिवाइड कर दो गिवन मोल को, ठीक है सर। जिसका ये रेशियो छोटा आएगा वो लिमिटिंग रिएजेंट होता है। ये आ गया दो और ये आ गया पॉइंट कुछ, पॉइंट वो एक गया है ना, और वन पॉइंट समथिंग, तीन एकम तीन, हाँ, हाँ, उसके बाद पॉइंट तीन छिक अठारह। जिसका ये रेशियो छोटा है वो लिमिटिंग है, इसका ये रेशियो छोटा आ गया तो ये बेटा लिमिटिंग हो गया। मैं फिर से समझा देता हूँ, सुन मैंने क्या बोला, बिल्कुल परेशान मत होइयो, इसमें हाइड्रोजन लिमिटिंग है, A will be the right. क्या बोला मैंने, कैसे पहचानना है, रिएक्टेंट्स के गिवन मोल निकाल लो। यहाँ वेट दिए थे तो मैंने मोल निकाल लिए पहले। गिवन मोल नाइट्रोजन के दो मोल थे, हाइड्रोजन के फर्स्ट ए वाले केस में पांच मोल थे। गिवन मोल लिख लो, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड कर दो, Given mole divided by stoichiometric coefficient in balance equation, given mole इसी का स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, और ये रेशियो जिसका छोटा होता है वो पहले खत्म हो जाता है, ये लिमिटिंग रिएजेंट होगा मेरे बेटा। समझ में आया? Given mole of reactant divided by उसका स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, सभी रिएक्टेंट्स का ये रेशियो निकाल लो, given mole by stoichiometric coefficient, जिसका बेटा ये रेशियो छोटा आएगा वो पहले खत्म हो जाएगा, वो लिमिटिंग। तो पहले वाले केस में ही दिख रहा है कि ये आपका, हाँ आ गया समझ में, और झूठ ना बोलो, हम्म, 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 हम्म। तो ये आपका इस तरीके से मेरे बेटा, हाँ बाकी और केसों में देखना नाइट्रोजन का आ जाएगा ये रेशियो गिवन मोल बाय, हाँ क्योंकि देखना इनमें मोल अलग अलग हो जाएँगे ना, हाँ ठीक है सर, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आ रहा है, बहुत ध्यान से देखना। अब इसमें आप बताओ, अब आप लोग ध्यान रखना, फिर से वैसा ही है। अब ये कह रहा है consider the above reaction, limiting reagent पूछ रहा है, लिमिटिंग रिएजेंट पूछ रहा है of the reaction and number of moles of ammonia formed. तो बिल्कुल नहीं घबराना, नाइट्रोजन हाइड्रोजन है, बैलेंस इक्वेशन लिखी हुई है। पहले तो ये पहचानो कौन बताएगा कि अमोनिया कितना बनेगा, दोनों नहीं बताएँगे। जब भी रिएक्टेंट एक से ज्यादा हो कोई एक ही बताता है कि प्रोडक्ट कितना बनेगा, और वो बताता है जो लिमिटिंग रिएजेंट होता है। लिमिटिंग वो जो पहले खत्म हो जाता है। कैसे पहचानते हैं, चलो आओ। नाइट्रोजन दिया है 20 ग्राम, हाइड्रोजन दिया है 5 ग्राम, तो इसके मोल निकाल लो पहले नाइट्रोजन के, ठीक है, given weight by molecular weight. Hydrogen के मोल निकालो, given weight by molecular weight, इसके मोल है, है ना, बीस बाय अट्ठाईस, दस बाय चौदह, है ना, दस बाय चौदह, पॉइंट लगाया सौ, है ना, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, चौदह पंजे सत्तर हो गए, है ना, चौदह छिक चौरासी, चौरासी, है ना, और ये आपके छियानवे, है ना, हाँ चौदह, ठीक है ना, हाँ ठीक है, पॉइंट सेवन के आसपास आ गया मान लो, है ना, पॉइंट सेवन समथिंग, और ये आ गया कितना, ये ढाई, ये गिवन मोल है, इसके ढाई मोल है हाइड्रोजन के, इसके पॉइंट सेवन मोल के आसपास आ गए, है कि नहीं, हाँ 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 चौदह ही था ना, हाँ ठीक है। अब मेरे बेटा, अब सब लोग बहुत ध्यान से देखना, क्या ध्यान से देखोगे, सुनो, गिवन मोल, अब कौन लिमिटिंग है, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करो, ओके, इसका वन था, इसका थ्री, ये पॉइंट सेवन, अब इसको सॉल्व कर लो, पॉइंट लगाया पच्चीस, आठ दिया चौबीस, ओहो नाइट्रोजन इज द, ये छोटा है तो nitrogen is the limiting reagent, nitrogen is the limiting reagent. Answer या तो सी होगा या डी होगा, ठीक है सर। अब, अब, अब अमोनिया कितने मोल बनेगा, ये लगभग लगभग पॉइंट सेवन है, लगभग लगभग। अब तो ये डिसाइड करेगा क्योंकि ये लिमिटिंग है, एक मोल दे रहा है दो मोल डबल, एक मोल दे रहा है दो मोल डबल, एक मोल नाइट्रोजन हमेशा देता है दो मोल अमोनिया, तो पॉइंट सेवन मोल था ये, तो पॉइंट सेवन मोल कितना देगा? हाइड्रोजन डिसाइड नहीं करेगा क्योंकि लिमिटिंग ये आ गया तो नाइट्रोजन डिसाइड करेगा, तो पॉइंट सेवन मोल देगा कितना, तो यूनिटरी मेथड ये डिवाइड बाय ये इंटू ये, वन पॉइंट फोर मोल के आसपास अमोनिया बनेगा। C must be the right answer मेरे बेटा। और झूठ ना बोलो, आ गया समझ में। ऐसे करना होता है, जब भी दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट दिए हो सबसे पहले लिमिटिंग पहचानो, क्योंकि दोनों में से कोई एक डिसाइड करेगा। लिमिटिंग कैसे पहचानना है? गिवन मोल निकाल लिए, अगर नहीं दिए तो फिर स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट डिवाइड करो, ये रेशियो जिसका छोटा आएगा वो लिमिटिंग है, वो पहले खत्म हो जाएगा। तो ये डिसाइड करेगा, एक मोल दे रहा है दो मोल, है ना, एक मोल देता है हमेशा दो मोल बैलेंस के अकॉर्डिंग, तो पॉइंट सेवन कितना देगा निकाल लिया, डबल देता है तो पॉइंट सेवन का डबल वन पॉइंट फोर। अरे वाह सर, अब परफेक्ट हो गया कंसेप्ट। सर अब आ जाए रिएक्शन वाले क्वेश्चन, आग लगा देंगे सर जी, बहुत बढ़िया। अब इसमें एक कंसेप्ट और आता है परसेंटेज यील्ड का। परसेंटेज यील्ड पे मेरे बेटा कभी-कभी पूछ लेता है, तो सुनो परसेंटेज यील्ड का मतलब क्या है। अगर प्रोडक्ट उतना ही बने जितना बैलेंस इक्वेशन कह रही है, बैलेंस कह रही है भाई इतना बनना चाहिए, जैसे अभी तक निकाला हमने, हाँ, तो हम कहते हैं हंड्रेड परसेंट यील्ड है, ठीक है। अगर मैंने बोला यील्ड फिफ्टी परसेंट है, तो इसका मतलब जितना बैलेंस इक्वेशन से आ रहा है कि भाई इतना बनना चाहिए उतना नहीं बनेगा, उसका फिफ्टी परसेंट बनेगा। इतना आसान होता है जी। सुनो, बिल्कुल जैसे अभी तक बैलेंस इक्वेशन से निकाला आंसर भाई कि इतना प्रोडक्ट बनना चाहिए, अगर उतना ही बन रहा है तो हंड्रेड परसेंट यील्ड है, अगर यील्ड नहीं दी हुई तो हंड्रेड परसेंट मान के चलते हैं, ठीक है। अगर यील्ड कह रहा है फिफ्टी परसेंट है तो मतलब बैलेंस इक्वेशन से जितना प्रोडक्ट बनना चाहिए उसके अकॉर्डिंग उतना नहीं बनेगा, उसका फिफ्टी परसेंट बनेगा। क्वेश्चन करके बताता हूं और मजा आ जाएगा, ठीक है। तो सुनो, कह रहा है calculate the volume occupied by hydrogen gas obtained at NTP. NTP पे तो तुम्हें पता है कोई भी गैस का एक मोल बाईस पॉइंट चार लीटर घेरता है वॉल्यूम। हाँ सर हाँ। From complete decomposition of 3.6 gram H2O, okay, H2O को डिकम्पोज कर रहे हैं, डिकम्पोज माने तोड़ना, तो बेटा टूटेगा तो क्या हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस बनेगी। हम्म, बैलेंस करो, ऑक्सीजन दो है इधर एक है, दो, बट हाइड्रोजन चार हो गया, लो जी बैलेंस हो गया, राइट सर राइट। अब, अब, अब क्योंकि रिएक्टेंट एक ही है तो अब लिमिटिंग पहचानने की जरूरत नहीं है। लिमिटिंग तभी पहचानना होता है जब रिएक्टेंट एक से ज्यादा होता है। ओके, अब तो यही डिसाइड करेगा। तो अकॉर्डिंग टू बैलेंस इक्वेशन इसका दो मोल, इसका दो मोल देगा हमेशा, ठीक है सर।
दो मोल पानी हमेशा देगा दो मोल हाइड्रोजन, क्योंकि बैलेंस इक्वेशन बोल रही है, बट पानी का तो वजन दिया हुआ है, ओके, और इसका वॉल्यूम पूछ रहा है, हाँ तो आओ मोल को वजन में कन्वर्ट कर लो। पहले पानी का वजन दिया है तो इसको एक मोल पानी 18 ग्राम, क्यों? मॉलिक्यूलर वेट को ग्राम में लिखने पर एक मोल होता है। एक मोल पानी 18 ग्राम, दो मोल पानी 36 ग्राम, ठीक है सर, तो दो मोल पानी मतलब 36 ग्राम पानी, बात सेम है। दो मोल हाइड्रोजन देगा, इसका वॉल्यूम निकालना है तो घबरा मत मेरे बेटा, एक मोल हाइड्रोजन का वॉल्यूम होगा 22.4 लीटर, तो दो मोल का कितना होगा? 22.4 का डबल, तो 22.4 का डबल कितना हो गया मेरे बेटा? 22.4 का डबल 44.8 लीटर। बिल्कुल भाई, एक मोल 22.4 लीटर घेरता है तो दो मोल 44.8 लीटर। लो जी लो, तो अकॉर्डिंग टू बैलेंस इक्वेशन भाई दो मोल पानी को मैं 36 ग्राम पानी लिख सकता हूं, दो मोल हाइड्रोजन को मैं 44.8 लीटर हाइड्रोजन लिख सकता हूं आइडेंटिटी। हाँ सर हाँ, लो जी अब हो गया। 36 ग्राम पानी हमेशा 44.8 लीटर हाइड्रोजन देगा, तो ये पूछ रहा है 3.6 ग्राम कितना देगा, तो 3.6 ग्राम कितना देगा, तो ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये, तो इतना लीटर हाइड्रोजन मिलना चाहिए अकॉर्डिंग टू बैलेंस इक्वेशन। बिल्कुल सर, डेसिमल लगाया हटाया कट गया, तो 4.48 लीटर मिलना चाहिए अकॉर्डिंग टू बैलेंस इक्वेशन। बिल्कुल बिल्कुल, बट मेरे बेटा इतना नहीं मिलेगा, इतना मिलता अगर यील्ड 100% होती या यील्ड नहीं दी होती तो, बट ये कह रहा है यील्ड 50% है, इसका मतलब प्रोडक्ट जितना बोल रही है बैलेंस उतना नहीं बनेगा, उसका 50% बनेगा। तो ले 4.48 लीटर का 50% निकाल दे, उतना नहीं बनेगा, उसका 50% बनेगा, इसका आधा, तो मतलब two point two point two four litre बनेगा मेरे बेटा। तो राइट आंसर इज टू फोर पॉइंट फोर एट नहीं टू पॉइंट टू फोर। और बस परसेंटेज यील्ड बहुत पिच्चा है, एक्चुअली कुछ है ही नहीं है, तुम बैलेंस के अकॉर्डिंग निकाल लो प्रोडक्ट कितना बना, भाई 4.48 लीटर बनना चाहिए, बट ये कह रहा है परसेंटेज यील्ड 50% है, तो प्रोडक्ट जितना बनना चाहिए उतना नहीं बनेगा, उसका 50% बन जाएगा। ओके सर जी आ गया परफेक्टली समझ में, यहां तक मेरे बेटा जी को सबको आ गया, कोई दिक्कत नहीं यहां तक, बहुत बहुत बढ़िया, और दिल खुश कर देता मेरे शेरों। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन। अब जो इस क्वेश्चन को करेगा मेरा सन सनाता हुआ बच्चा कहलाएगा, ठीक है ना। हम्म, कम ऑन, ये क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन तो बेटा आ सकता है, कई बार आया भी हुआ है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, 0.5 मोल बेरियम क्लोराइड, ठीक है भाई, बेरियम क्लोराइड है, ठीक है, is mixed with point two mole sodium phosphate, ठीक है भाई। The maximum number of moles of barium phosphate बनाना है, कह रहा है बेरियम फॉस्फेट कितना बनेगा। बैलेंस तो नहीं है, नहीं है बैलेंस, क्योंकि सोडियम और क्लोरीन रह गए, तो उसके लिए NaCl होगा ही होगा। अब चलो बैलेंस करते हैं, क्योंकि दुनिया में कोई भी रिएक्शन बैलेंस के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। चलो बैलेंस करो। फॉस्फेट दो हैं यहाँ, फॉस्फेट दो हैं, देखो फॉस्फेट दो हैं, यहाँ पे एक ही दिख रहा है तो दो करो। सोडियम दो तीन छह, क्लोरीन छह है, बेरियम इधर तीन है, लो तीन बेरियम, तीन दूनी छह, ठीक है भाई, बैलेंस हो गया। अब मेरे बेटा, अब क्योंकि रिएक्टेंट एक से ज्यादा है तो लिमिटिंग रिएजेंट पहचानना पड़ेगा। दोनों डिसाइड नहीं करेंगे, दोनों में से वो डिसाइड करेगा जो पहले खत्म हो जाएगा। चलो अब देख लेते हैं बेरियम तो कैसे निकालेंगे लिमिटिंग। गिवन मोल, इसके मोल दे रखे हैं, गिवन मोल। अब कैसे निकालते हैं लिमिटिंग, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करो, इसका थ्री है, इसका टू है। अब जिसका ये रेशियो छोटा होगा वो पहले खत्म हो जाएगा। ये पॉइंट वन आ गया, ये पॉइंट वन सिक्स आ गया, ये छोटा है, ये पहले खत्म हो जाएगा, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये डिसाइड करेगा मेरे बेटा। हाँ सर हाँ, तो दो मोल देता है एक मोल, हाँ क्योंकि बैलेंस ऐसा कह रही है, दो मोल देता है एक मोल बेरियम फॉस्फेट हमेशा। हाँ सर हाँ, दो मोल देता है एक मोल, तो इसका कितना मोल था, इसका पॉइंट टू मोल था। हाँ सर पॉइंट टू मोल था, तो जब दो मोल एक मोल दे रहा है तो point two mole sodium phosphate कितना देगा, तो ये डिवाइड बाय ये इंटू में ये, बहुत बढ़िया, one by ten, point one mole, वाह वाह, point one mole is the right answer. ये आया हुआ क्वेश्चन है शायद प्रीवियस ईयर, हाँ ठीक है, एम्स में आया था बेटा एक जमाने में। कितना आसान है, कर लोगे ना? हाँ सर आता है ये तो। अब तो सर कितना आसान हो गया लिमिटिंग पहचानना, हम ऐसे ही परेशान होते थे लिमिटिंग पहचानने में, बिल्कुल नहीं परेशान होना मेरे बेटा, ठीक है ना, शाबाश मेरे शेरों। अब इस क्वेश्चन को करके दिखाएँगे सब लोग। हाँ हम्म, इसको करो, चलो यस, या इसको कर, रुको ये वाला क्वेश्चन कराता हूं मैं, हाँ ओके, हाँ चलो इस वाले को करो, कम ऑन। ये है क्वेश्चन बेटा, for the following reaction the mass of water produced from 4445 gram of C fifty seven H एक सौ दस ओ सिक्स इज, ओके, अरे बड़ा आसान है, मास ऑफ वाटर प्रोड्यूस्ड बड़ा आसान है <laughs> ये तो आसान है। इसका दो मोल हमेशा देगा इसका 110 मोल। हाँ, मोल के टर्म में ही पढ़ा जाता है। तो दो मोल C fifty seven H एक सौ दस O six will always give एक सौ दस मोल पानी। अब यही पूछ रहा है कि ये फोर फोर्टी फोर फाइव ग्राम अगर होगा तो ये कितने ग्राम बनेगा। तो बिल्कुल नहीं घबराना, पहले इसके एक मोल का वजन निकाल लो, इसके एक मोल का वजन निकालो भाई, अरे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। फिफ्टी सेवन इंटू बारह, ठीक है, फिफ्टी सेवन इंटू बारह कर लेंगे पहले। भाई एक मोल का वजन क्या होगा, मॉलिक्यूलर वेट इन ग्राम, तो पहले मॉलिक्यूलर वेट निकालो। दो सत्ते चौदह हासिल गई एक, ओके, सात पाँच चार, है ना, आठ, छह सौ चौरासी, छह सौ चौरासी कार्बन का हो गया, एक सौ दस हाइड्रोजन का हो गया, सोलह छिक छियानवे मॉलिक्यूलर मास ही हो गया, जीरो हासिल गई एक, दस ग्यारह आठ उन्नीस एक एक, आठ सौ नब्बे है बेटा मॉलिक्यूलर मास। एक मोल का वजन 890 ग्राम, क्योंकि मॉलिक्यूलर मास 890, एक मोल का वजन 890 ग्राम, तो दो मोल का वजन दो इंटू आठ सौ नब्बे ग्राम। अरे वाह सर वाह, बिल्कुल सर बिल्कुल, हमेशा देगा 110 मोल, 110 मोल एच टू ओ, 110 मोल एच टू ओ का वजन, एक मोल का वजन 18 ग्राम, तो 110 मोल का वजन 110 इंटू अठारह करो, है ना, जीरो आठ आठ, फिर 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 जीरो एक एक <laughs> जीरो आठ, उन्नीस सौ अस्सी ग्राम, उन्नीस सौ अस्सी ग्राम देगा। लो जी लो हो गया भाई, मोल को वेट में कन्वर्ट कर लिया, इतने ग्राम हमेशा इतना ग्राम देगा, तो 445 ग्राम कितना देगा, यूनिटरी मेथड यहां है ना, बिल्कुल आसान, ये डिवाइडेड बाय ये इनटू में ये, लो जी हो गया, ये दो से चला गया चार, उन्नीस सौ अस्सी बाई चार, लो जी चार चौक सोलह, तीन चार निम छत्तीस, दो बीस, चार पंजे बीस, चार सौ पिचानवे ग्राम। आसान था, ऐसा भी आ सकता है क्वेश्चन मेरे बेटा, क्यों परेशान हो रहा है, ठीक है, कर लेगा आप, लिमिटिंग भी फोड़ देगा ना। हाँ बहुत बहुत बढ़िया मेरे शेरों, शाबाश सर जी, शाबाश सर जी। अब मेरे बेटा इसमें एक छोटी सी चीज बस लास्ट की एक ये बाकी रहती है, है ना, मेन मेन जो भी हमारे वो थे, इसमें रहता है लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। इसमें तीन लॉ बेटा हमको पढ़ने हैं, ठीक है ना, मैं थोड़े और पढ़ा दूंगा, ठीक है। हाँ अब मेरे बेटा इसमें सबसे पहला होता है law of conservation of mass, law of conservation of mass. ये ये कहता है आपने जितना रिएक्टेंट शुरू में डाला, सुन लो जी इसको देख लो, ठीक है, चलो इसको पढ़ाने से पहले सच्ची बताओ, अब रिएक्शन वाले क्वेश्चनों में आया ना फंडा, अगर रिएक्टेंट एक ही है, कोई एक ही कंपाउंड, तो लिमिटिंग रिएजेंट की जरूरत नहीं। अगर एक से ज्यादा रिएक्टेंट है तो मेरे बेटा हमें लिमिटिंग रिएजेंट निकालना पड़ता है। और लिमिटिंग रिएजेंट निकालना कितना आसान है, गिवन मोल उसको उसके स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करो, जिसका वो रेशियो छोटा है रिएक्टेंट का वो लिमिटिंग है। ठीक है, तो लिमिटिंग डिसाइड करता है, आसान है। परसेंटेज यील्ड भी कितना आसान है, बिल्कुल एंड तक प्रोडक्ट निकाल लो। अगर मान लो परसेंटेज यील्ड 80% है तो जितना बोल रहा है ना बैलेंस इक्वेशन की इतना बनना चाहिए प्रोडक्ट, उतना नहीं बनेगा, उसका 80% बन जाएगा, है कि नहीं? शाबाश। अब हम लोग बेटा एक लास्ट चीज इसमें कर लेते हैं, है ना, और वो है लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस। पहला होता है law of conservation of mass. अब सोचो ना, मैंने किसी टेस्ट ट्यूब में मैंने 5 ग्राम रिएक्टेंट डाले, अब कुछ भी रिएक्शन हो जाए मेरे बेटा, वो बंद कर दिया उसको, अब कुछ भी रिएक्शन हो जाए वो अंदर तो मास 5 ग्राम ही रहेगा ना, कितना ही प्रोडक्ट बने। तो वही कहता है law of conservation of mass कि भाई mass can never be created nor destroyed. जितना आपने शुरू में लिया था टोटल वजन रिएक्टेंट्स का, टोटल वजन रिएक्शन होने के बाद भी टोटल वजन उतना ही रहेगा। हाँ ठीक है, ओके सर, बड़ा आसान है। दूसरा, दूसरा बेटा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, ये पहला पॉइंट था law of conservation of mass, ये दूसरा है। It states that in a given compound elements combine in a fixed ratio, weight ratio, irrespective of the source of compound. कहने ये है law of definite proportion, law of definite proportion बोलते हैं सेकंड वाले को, डेफिनेट। अब जैसे सुनो, इररेस्पेक्टिव ऑफ द सोर्स, मान लो पानी है, अब तू पानी किसी भी रिएक्शन से बना, कैसे भी बना, उसमें हमेशा 2 ग्राम हाइड्रोजन 16 ग्राम ऑक्सीजन से ही चिपकेगा ना। तो वही तो कह रहा है कि कोई भी कंपाउंड है ना, तुमने किसी भी तरीके से उसको बनाया हो, भाई पानी का तो फॉर्मूला ही रहेगा ना, तो हमेशा 2 ग्राम हाइड्रोजन ऑक्सीजन के 16 ग्राम से चिपकेगा। तो लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन यही कहता है मेरे बेटा, किसी भी कंपाउंड में दो एलिमेंट एक फिक्स्ड वेट रेशियो में चिपकते हैं, irrespective of the source of the compound. ठीक है, यही है लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। तीसरा, it states that if two elements form two or more than two compounds, then weight of an element that combines with fixed weight of another element are in simple whole number ratio. इसको हम बोलते हैं law of multiple proportion. This is law of multiple proportion. अब इसका भी मैं मतलब समझा देता हूं, समझो कैसे, ठीक है ना। तीसरा वाला है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। जैसे ये कह रहा है कि भाई दो एलिमेंट ने एक से ज्यादा कंपाउंड बनाया, मान ले हाइड्रोजन ऑक्सीजन ने एक एच टू ओ बनाया, एक एच टू ओ टू बनाया, अलग-अलग कंपाउंड है। हाँ, if two elements form two और मोर देन टू कंपाउंड, तो दो एलिमेंट थे हाइड्रोजन ऑक्सीजन, दो कंपाउंड बनाए एच टू और एच टू ओ टू, ठीक है। अब कह रहा है एक का फिक्स वेट जो दूसरे के वेट से चिपकेगा वो आपके सिंपल होल नंबर रेशियो में, जैसे यहाँ हाइड्रोजन 2 ग्राम है, ऑक्सीजन के 16 से चिपक रहा है, यहाँ भी हाइड्रोजन 2 ग्राम है, ऑक्सीजन के 32 से चिपक रहा है। तो ले दूसरे के जिस जिस वेट से चिपका 16 और 32, इन दोनों में मेरे बेटा सिंपल होल नंबर रेशियो है नहीं है? अरे बोलना, टू इज टू वन का रेशियो है ना। अरे वन इज टू टू, सोलह बाय बत्तीस, एक फिक्स्ड वेट जो हाइड्रोजन का चिपक रहा है दूसरे एलिमेंट से, वो हो, सिंपल होल नंबर रेशियो में ही होगा। सोलह बाय बत्तीस, one is to two, simple whole number ratio है। हाँ सर हाँ, सेम वे देखना, कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ 12 ग्राम 16 ग्राम से चिपक रहा है ऑक्सीजन के, यहाँ 12 ग्राम कार्बन <coughs> 32 ग्राम से, तो यहाँ भी देख ले ऑक्सीजन का जिस वेट रेशियो चिपक रहा है कार्बन का एक फिक्स वेट, वो भी सिंपल होल नंबर रेशियो। इसी को बोलते हैं लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। ठीक है सर, समझ में आ गया सर, यही है मेन तीन जो आपके सिलेबस में है, ठीक है ना, ओके। बट इसके अलावा भी तुम कहते हो तो एक और बता देता हूँ, law of gaseous combining volume, है ना। हाँ, ये कह रहा है it states that law of combining volumes है। हाँ, it stated that two gases always combine, combine in simple whole number ratio of their volumes if both gases are at same pressure and temperature. हाँ, दो गैसेज जब भी कंबाइन करेंगी वो सिंपल होल नंबर रेशियो में ही कंबाइन करती हैं, ठीक है ना। हाँ, तो ये है बेटा, अ, कंबाइनिंग वॉल्यूम्स का लॉ है ये, ठीक है ना। हाँ, अगर वो सेम प्रेशर टेम्परेचर पे है, ठीक है, और अगर हाँ सेम प्रेशर टेम्परेचर पे equal volume of all gases contain equal number of molecules, equal number of, मतलब ये स्टेटमेंट को ध्यान रखना है। अगर दो गैस हैं सेम प्रेशर टेम्परेचर पे हैं, तो अगर सेम वॉल्यूम है ना तो सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल होंगे उनमें, ठीक है। ओके सर जी, अब सर क्वेश्चन कैसे आते हैं, थ्योरी तो आपने बता दी, ये तो हमने भी पहले बहुत बार पढ़ी हुई है। चलो क्वेश्चन देखना आप, बहुत टुच्चे क्वेश्चन आते हैं इससे, है ना। अब देखो देखते ही पहचान जाओगे। 3 ग्राम ऑफ अ हाइड्रोकार्बन, ठीक है, on combustion with 11.2 gram of oxygen produces 8.8 gram CO2 and 5 3 gram hydrocarbon है, 11.2 ग्राम ऑक्सीजन है, इससे कंबाइन कर रहे हैं। ये हो गए रिएक्टेंट, रिएक्टेंट कितने हो गए टोटल, है ना, 14.2 ग्राम। प्रोडक्ट भी अब कह रहा है, है ना, on combustion gives 8.8 gram CO2, 5.4 gram H2। Total product कितने बने, 8 4 12, ले जितना मास लिया था शुरू में उतना ही मास रहा। Law of conservation of mass को इलस्ट्रेट कर रहा है। अरे वाह सर जी, इतने टुच्चे क्वेश्चन आते हैं। अरे हाँ मेरे शेरों <laughs> ठीक है, इससे मुश्किल नहीं आता बिल्कुल भी, है ना। हाँ ये बताओ, Which of the following pairs of substances illustrates the law of multiple proportion? Law of multiple proportion याद करो क्या था? दो एलिमेंट अगर दो से ज्यादा कंपाउंड बनाते हैं तो एक एलिमेंट का जो फिक्स्ड वेट जो दूसरे एलिमेंट के वेट से चिपकता है वो weights simple whole number ratio में, सीओ और CO2 में, हाँ ये बिल्कुल लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन दिखा रहा है। ये तो अलग अलग ही एलिमेंट हो गए तो इसमें तो नहीं। NaCl यहाँ भी अलग एलिमेंट है, सेम ही होने चाहिए भाई, यहाँ भी देख अलग एलिमेंट आ गया तो ए ही है। देखना कैसे, अभी अभी तो बताया है कार्बन का 12 ग्राम इसके 16 से चिपक रहा है, यहाँ 12, तो एक फिक्स वेट दूसरे के जिन जिन वेट से चिपक रहा है वो वेट्स हमेशा सिंपल होल नंबर रेशियो में होंगे। यस, मल्टीपल प्रोपोर्शन है सर। अरे वाह सर जी वाह, बहुत बढ़िया। हम्म, आई थिंक मेरे बेटा अब ये वाला बताओ, equal masses of oxygen, hydrogen and methane are taken in identical condition. ठीक है, आइडेंटिकल कंडीशन मतलब प्रेशर टेम्परेचर सेम है, इक्वल मास है। What is the ratio of volume of gases? ओहो, मास इक्वल है, ऑक्सीजन तो मतलब गैस तो मतलब मॉलिक्यूल के रूप में रहती है। ओके, इक्वल मासेज हैं तो what is the ratio of volumes? ध्यान रख, आपका कोई भी गैस हो उसका एक मोल 22.4 लीटर घेरता है, तो, तो वेट रेशियो है मेरे बेटा, इक्वल वेट है। मान ले डब्ल्यू डब्ल्यू ग्राम है इसका, इसका भी डब्ल्यू, इसका भी डब्ल्यू, तो मोल रेशियो निकाल लेना, मोल रेशियो तो डब्ल्यू बाय बत्तीस ऑक्सीजन का, हाइड्रोजन का W given weight by molecular weight, methane का given weight by molecular weight, तो मोल रेशियो जो होगा वही मेरे बेटा वॉल्यूम रेशियो होता है। ओके ओके, तो ले इसको अगर अपन काटें, बत्तीस से काट दे, बत्तीस से मल्टीप्लाई कर दे, तो बत्तीस से मल्टीप्लाई कर दिया सबको, तो ये बच गया डब्ल्यू, ये सोलह डब्ल्यू, बत्तीस से किया तो ये दो डब्ल्यू, अरे वाह, बत्तीस से मल्टीप्लाई कर दिया तो W W W one is to सोलह is to two is the mole ratio, तो यही वॉल्यूम रेशियो भी होगा वन इज टू सोलह इज टू टू। पक्का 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 पक्का, और झूठ ना बोलो। हाँ बिल्कुल सर जी। और आई होप मेरे बेटा आपको आज की क्लास से, देखो बिल्कुल शॉर्ट में हमने Mole Concept को किया है, बट हाँ आपको हर वैरायटी का क्वेश्चन जो पूछा गया है आज तक है ना, उनका एक आइडिया लग गया होगा, एक कॉन्फिडेंस आया होगा मेरे बेटा, है ना। तो बेटा ऐसे ही अपन लोग करेंगे, है ना, इससे क्या कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपन को। डेढ़ घंटे, पौने दो घंटे, दो घंटे की अपन क्लास करेंगे, पूरा एक तरीके से सारे कंसेप्ट आँखों के सामने से गुजर जाएँगे। हमने देखो कई सारे क्वेश्चन भी किए, आप लोग बहुत कुछ मेरे बेटा आज सीखे भी होगे, ठीक है ना। और ऐसे ही मेरे बेटा अच्छे से पढ़ते रहो और ध्यान रखना, अब इसमें ना प्रैक्टिस करने का ना एक वे है बस, ठीक है ना। मैं इसमें आपको बस यही कहूँगा कि अभी आपको ना एक प्रैक्टिस शीट मिल जाएगी, तो आप प्रैक्टिस मेरे बेटा इसमें जरूर करना, ठीक है ना। और मैं बता रहा हूँ अभी डीपीपी मिल जाएगा आपको, तो उसको करना, है ना। तो डेफिनेटली आपको परफेक्शन आ जाएगी Mole Concept में। और Mole Concept मेरे बेटा बेसिस है, इससे न्यूमेरिकल करने का एक कॉन्फिडेंस डेवलप होता है और आप लोग कर सकते हो, है ना, हैव फुल कॉन्फिडेंस। और ध्यान रखना, आप लोग डॉक्टर बनना चाह रहे हो, बहुत ही नोबल प्रोफेशन है मेरे बेटा, पूरे देश की हेल्थ सिस्टम आपके हाथ में होगा, तो उसके लिए मेरे बेटा जो सिस्टम है उसको एक अच्छा बच्चा चाहिए, एक सिंसियर बच्चा चाहिए जो लग के मेहनत कर पाए। बेटा ऐसी थोड़ी किसी ऐरे गहरे के हाथ में सौंप दी जाती है पूरा देश का हेल्थ सिस्टम, तो आपको बनना पड़ेगा उस लायक। और उसके लिए बस एक ही रास्ता है, हम अपनी तरफ से मेहनत करेंगे मेरे बेटा, तुम मेहनत कर रहे हो, मैं तुम्हारे साथ मिलके मेहनत करूंगा और हम लोग कर लेंगे। और एक चीज याद रखना, कभी भी बुलंद इमारतें एक दिन में खड़ी नहीं होती, ईंट दर ईंट बिछानी होती है मेरे बेटा। कोई भी जो बुलंद तुम बिल्डिंगें देखते हो, क्या वो क्या ऐसी एक, ऐसी एक दिन में बन गई? नहीं, लेयर लेयर धीरे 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 प्रैक्टिस, है ना। तो वही मेरे बेटा है, आप लोग अच्छे से करो, कर सकते हो, पूरा पूरा दम है आपके अंदर, have full confidence over yourself, और ये कॉन्फिडेंस बन जाएगा मेरे बेटा। तुम लगे रहो ना मेरे साथ मिलके पूरा करो physical, and you will feel that confidence, ठीक है। और आई होप मेरे बेटा जी आज की क्लास से आप बहुत कुछ सीखे, मुझे तो बड़ा मजा आया। ऐसी देखो मजे मजे में पढ़ाई होती है मेरे बेटा, और पढ़ाई है भी मजेदार चीज, बस समझ में आना चाहिए, बस मेहनत करते रहो, लगे रहो। मिलते हैं अगली क्लास में, till then okay, tata, bye bye, love you all.